श्री गुरु चरण सरोज रज, निज मनु मुकुरु सुधार। बरनउँ रघुबर बिमल जसु, जो दायक फल चारि। बुद्धिहीन तनु जानिके, सुमिरो पवन कुमार। बल बुद्धि विद्या देहु मोहि, हरहु कलेस विकार। जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, जय कपीस तिहु लोक उजागर। रामदूत अतुलित बल धामा, अंजनी पुत्र पवन सुत नामा। महावीर विक्रम बजरंगी, कुमति निवार सुमति के संगी। कंचन बरन विराज सुबेसा, कानन कुंडल कुंचित केसा। हाथ वज्र और ध्वजा विराजय, कांधे मूज जनेऊ साजय। शंकर सुवन केसरी नंदन, तेज प्रताप महाजगबंदन। विद्यावान गुणी अति चातुर, राम काज करिबे को आतुर। प्रभु चरित्र सुनिबे को रसिया, राम लखन सीता मन बसिया। सूक्ष्म रूप धरि सियहि दिखावा, विकट रूप धरि लंक जरावा। भीम रूप धरि असुर संहारे, रामचंद्र के काज समारे। लाय सजीवन लखन जियाए, श्री रघुबीर हरषि उर लाए। रघुपति कीन्ही बहुत बड़ाई, तुम मम प्रिय भरतहि सम भाई। सहस बदन तुम रोजस गावे, अस कहि श्रीपति कंठ लगावे। सनकादिक ब्रह्मादि मुनीसा, नारद सारद सहित ऐसा। जम कुबेर दिगपाल जहाँ ते, कवि कोविद कहि सके कहाँ ते। तुम उपकार सुग्रीवहि कीना, राम मिलाए राजपद दीना। तुमरो मंत्र विभीषण माना, लंकेश्वर भय सब जग जाना। जुग सहस्त्र जोजन पर भानु, लील्यो ताहि मधुर फल जानु। प्रभु मुद्रिका मेलि मुख माही, जलधि लांघि गयो अचरज नाही। दुर्गम काज जगत के जेते, सुगम अनुग्रह तुमरे तेते। राम दुआरे तुम रखवारे, होत न आज्ञा बिनु पैसारे। सब सुख लहै तुम्हारी सरना, तुम रक्षक काहू को डरना। आपन तेज समारो आपै, तीनों लोक हांकते कापै। भूत पिशाच निकट नहीं आवे, महावीर जब नाम सुनावे। नासै रोग हरै सब पीरा, जपत निरंतर हनुमत बीरा। संकट ते हनुमान छुड़ावे, मन क्रम वचन ध्यान जो लावे। सब पर राम तपस्वी राजा, तिनके काज सकल तुम साजा। और मनोरथ जो कोई लावे, सोई अमित जीवन फल पावे। चारों जुग परताप तुम्हारा है, प्रसिद्ध जगत उजियारा। साधु संत के तुम रखवारे, असुर निकंदन राम दुलारे। अष्ट सिद्धि नौ निधि के दाता, असबर दीन जानकी माता। राम रसायन।
तुम्हरे पासा, सदा रहो रघुपति के दासा। तुमरे भजन राम को पावै, जन्म जन्म के दुख बिसरावै। अंत काल रघुबर पुर जाई, जहाँ जन्म हरि भक्त कहाई। और देवता चित्त न धरई, हनुमत से सर्व सुख करई। संकट कटै मिटै सब पीरा, जो सुमिरै हनुमत बल बीरा। जय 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 हनुमान गोसाई, कृपा करहु गुरुदेव की नाई। जो सत बार पाठ कर कोई, छूटहि बंदी महासुख होई। जो यह पढ़े हनुमान चालीसा, होय सिद्धि साखी गौरीसा। तुलसीदास सदा हरि चेरा, कीजय नाथ हृदय महाडेरा। पवन तनय संकट हरन, मंगल मूर्ति रूप। राम लखन सीता सहित, हृदय बसहु सुर भूप। मेरे प्रभु राम जय जय राम, सियापति राम जय जय राम। मेरे प्रभु राम जय जय राम।
Hello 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 hello. बैठो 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 यार, अरे बैठो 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 बैठो। गुड मॉर्निंग भाई, गुड मॉर्निंग। क्या हाल चाल? ओए होए होए, कितने टाइम के बाद मैं कह रहा हूँ देखने को मिल रहा है। काफी सारे बच्चों ने यूट्यूब पे देखा होगा कभी ना कभी। और फेस टू फेस कैसे फीलिंग आ रही है? मतलब अच्छा लग रहा है। अरे पहले बताओ फीलिंग कैसी आ रही है प्रोफेशनल में आके? ओए होए, ओ my गॉड। चलो ये बहुत बढ़िया। एक बार लाइव वाले बच्चे पहले मेरे को बताएँ, क्या मेरी ऑडियो वीडियो सही आ रही है जी? Happy teachers day, thank you so much, thank you so much. आपको भी बहुत बहुत शुभकामनाएँ टीचर डे की। मतलब मुझे लगता है कि देखो बच्चा कहता है हमें टीचर डे विश क्यों कर रहे हो, उसका सिंपल रीजन है, मतलब मेरा ये मानना है कि जहाँ से भी सीखने को मिलता है वो आपका टीचर बन जाता है, ठीक है ना। अब मुझे आपसे सीखने को क्या मिला, मान लो फॉर एग्जाम्पल मैं आपको देखता हूँ, मुझे अपना टाइम याद आता है कि मैं भी ऐसे हार्डवर्क करता था, तो आपसे मुझे इंस्पिरेशन मिलती है, तो आप भी मेरे टीचर बन गए, ठीक है जी। तो मतलब सभी को टीचर डे की बहुत बहुत शुभकामनाएँ, इवन आपको नहीं आपके पेरेंट्स को भी, क्योंकि वो भी आपके बहुत बड़े टीचर्स हैं, ठीक है। और दूसरा स्कूल और जो कॉलेज में जिनसे पढ़े हो उनको भी बहुत बहुत शुभकामनाएँ। और एक आप काम सब, आपने सबने एक काम करना है, मैसेज जरूर आपने ड्रॉप करना है उन सभी टीचर्स को। अगर नंबर आपके पास है आज आपने जरूर मैसेज विश करना है। मैं कह रहा हूं चाहे कभी आपने उन्हें मैसेज ड्रॉप किया हो या ना किया हो, बट आज का दिन एक ऐसा होता है दैट इज ग्रेटिट्यूड शो करने का। क्योंकि जो आज आप यहाँ पे बैठे हो ना, आप ये मत सोचो कि आप सीएस के टीचर की वजह से बैठे हो।
क्योंकि जिन्होंने स्कूल में पढ़ाया, फिर कॉलेज के अंदर आपने जहां पर भी पढ़ाई की, या इवन आपके पेरेंट्स भी हो गए, उन सबका कंट्रीब्यूशन आपके यहाँ बैठने पर। तो आप, मैं अपनी बात बताता हूँ, चाहे मेरे सीए के टीचर हों, इवन चाहे मेरे कॉम्पिटिटर भी हों, आपको बिलीव नहीं होगा, उनका नंबर अगर मेरे पास है, उनके पास भी मैसेज आता है आज मेरा, क्योंकि हर पर्सन सीखने को मिल रहा है ना भाई। सिंपल सी बात है, आप बच्चा कह रहा है सर जो कॉम्पिटिटर हैं उनसे क्या सीखने को मिल रहा है, ये चीज सीखने को मिल रही है कि मुझे किससे कंपीट नहीं करना, मुझे अपना बेस्ट देना है। भाई आप हर कहीं से सीख सकते हो, पॉजिटिवनेस तो हर जगह है ना। तो सिंपल सी बात ये निकल के आ रही है, आपका ये काम है, मैं आप काम दे रहा हूं आज कि आपने जरूर एक सिंगल मैसेज ड्रॉप करना है हर उस टीचर को जिसका नंबर आपके फोन में है, चाहे वो कहे कि हु आर यू, तो बोल देना कि सर मैं स्टूडेंट था आपका, आपको याद नहीं होगा, मैंने आपसे क्लास ली थी पहले इस टाइम कभी, तो मेरे मन में आया, मैंने आपको टीचर डे विश किया। मैं बिलीव भी उनको बहुत अच्छा लगेगा, ठीक है। तो ये काम आपने जरूर करना है, ठीक है जी। चलो जी, एक बार लाइव वाले बच्चे मेरे को फटाफट से बता दो जी, क्या मेरी ऑडियो वीडियो सही आ रही है जी? थैंक यू सो मच इतना सारा प्यार देने के लिए, इतनी सारी रिस्पेक्ट देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का जी। और फाइनली जिसका सभी को इंतजार था, मतलब प्रोफेशनल की जर्नी आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। अभी तक आप याद करो कि कुछ महीनों पहले आप एग्जीक्यूटिव में होते थे, मतलब लगे होते थे भाई सब बच्चा कह रहा है सर पेपर निकल जाए एग्जीक्यूटिव। अच्छा, एग्जीक्यूटिव में ये फील आता था आपको कि एक बार बस एग्जीक्यूटिव निकल जाए, प्रोफेशनल तो ऐसे कर दूंगा। ये फील आता होगा आपको फाउंडेशन में कि एक बार बस भगवान ईईटी निकाल दे, एक्सी ऐसे कर दूंगा, ऐसा तो नहीं आता था ना। अब मैं आप बता दूं, चुटकियों में प्रोफेशनल नहीं निकलेगी। और अगर आपको ये लग रहा है कि पेपर कम हो गए हैं, तो पेपर कम होने से सिलेबस कम हो गया, तो थोड़ा सा मैं आपको दिखाऊंगा आज, ठीक है ना। देखो पहली, मुझे नहीं पता आप में से काफी सारे बच्चों ने मुझे देखा या नहीं देखा, ठीक है। एग्जीक्यूटिव में अगर कभी रिवीजन क्लास देखी होगी या कभी रेगुलर बैच के आप मेरे स्टूडेंट रहे होंगे, तो आपने आई थिंक सबने टैक्स पढ़ा होगा, ठीक है नहीं। आज हम एक नया पेपर स्टार्ट करने जा रहे हैं CRVI और इंसॉल्वेंसी का। मैं क्लास के स्टार्टिंग में एक ही लाइन बोलूंगा बस, कि आज का दिन और जिस दिन बैच खत्म होगा उस दिन का दिन, ये मेरा आपसे वादा रहा, इस पेपर को दोबारा आपको देखना नहीं पड़ेगा, इतना बढ़िया हम क्लास में कर लें, मतलब चाहे वो कैसा भी हो। भाई सिंपल सी बात, अगर इंटरलिंकिंग की बात होगी, इंटरलिंकिंग भी डिस्कस करेंगे, प्रैक्टिकल केस स्टडी की बात होगी, प्रैक्टिकल केस स्टडी भी, मतलब सब कुछ। अब वो रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी नहीं है। इतना मेरा आपसे वादा रहा कि इस पेपर की आप टेंशन आप छोड़ सकते हो, ठीक है जी। बाकी धीरे धीरे आपको पता लगेगा मेरे बारे में। तो थोड़ा सा मैं पढ़ाने का आपको तरीका बता दूं मेरा क्या रहता है। जब भी मैं कोई भी अपना बैच स्टार्ट करता हूं, चाहे वो एग्जीक्यूटिव में हो चाहे वो प्रोफेशनल में हो, पहले तीन से चार लेक्चर ना मैं पहले बेस क्लियर करूंगा कि इसमें है क्या। मतलब ये नहीं है कि यार मैं चैप्टर नंबर वन पे आ रहा हूँ, सीआर का चैप्टर नंबर वन करते हैं, आंसर इज नो। पहले समझेंगे सिलेबस में इंस्टीट्यूट ने हमें दिया क्या क्या है, टोटल कितने चैप्टर हमारे सिलेबस में है और हर चैप्टर में क्या सीखने को मिलेगा। भाई एक बात मेरे को बताओ, पहले तीन क्लास में ना आप ये मान लो हम सीआर स्टार्ट भी नहीं करेंगे, सीआर खत्म भी कर देंगे।
मतलब जितना भी सिलेबस सीआर में है, टोटल इंस्टीट्यूट ने टोटल ग्यारह चैप्टर दिए हैं, दो चैप्टर आपके वैल्यूएशन के हैं, बाकी आपके आईबीसी के हैं। अभी पूरा बताऊंगा आपको। तो पहले तीन चार लेक्चर में करना क्या है, जितना भी सीआर में दिया हुआ है, जो भी आईबीसी में है, मैं इन चार लेक्चर में कंक्लूड कर दूंगा और फिर हम स्टार्ट करेंगे फाइनली चैप्टर वन, ताकि कॉन्फिडेंस आपको आए ना कि हम चैप्टर वन पढ़ रहे हैं, पहले बेस तो क्लियर हो। भाई मुझे लगता है कि आपने CRVI पहले नहीं पढ़ा हुआ, हाँ आपने कंपनीज एक्ट पढ़ा होगा पहले, आपने फेमा पढ़ा होगा, कंपटीशन पढ़ा होगा, सेबी आपने पढ़ा होगा, उन सबकी इंटरलिंकिंग इसमें जरूर आएगी, बट ये मत सोचना कि पूरे के पूरे वही हैं। सर एक ऐसी दुनिया है जो प्रैक्टिकल लाइफ में बहुत बड़े लेवल पे चल रही है। मतलब मैं सही बता रहा हूं आपको, टैक्स से इतना प्यार था ना, उसे डबल प्यार ना करवा दिया, फिर आप कहना सर पढ़ने का मजा नहीं आया। मतलब जो दुनिया आपने प्रैक्टिकल लाइफ में कभी सुनी है, आइडिया वोडाफोन का मर्जर हुआ, अभी एचडीएफसी लिमिटेड और एचडीएफसी बैंक का मर्जर हुआ, आपने अगर सुना हो, रिलायंस ने हैमले को परचेज किया, मतलब इतने सारे एग्जाम्पल आप, आप इसके अंदर मतलब आपको सोते हुए भी ना ये सपने आएंगे भाई साहब, मर्जर, अमलगमेशन, डी मर्जर, एक्विजिशन, इसके सपने आएंगे। और आपकी लाइन है ये, मतलब सिंपल बात है, सीएस बनने के बाद ना इतना स्कोप इस लाइन के अंदर है। और आपको पता ही है जहां पे अमलगमेशन, मर्जर, डी मर्जर या एक्विजिशन की बातें होती हैं, वहां पे सबसे पहले नाम सीएस का ही आता है। और ये पेपर ही ऐसा पेपर है जो आपको सबसे अलग करता है। देखो आपको पता है एडवांस टैक्स अभी इन्होंने ऑप्शनल में कर दिया, ठीक है जी। उसका रीजन क्या था, इंस्टीट्यूट के दिमाग में यह था कि हमारे बच्चे भाई टैक्सेशन के अंदर आगे नहीं जाते और जो कुछ एरिया में जाते हैं वो उस एरिया के अंदर एग्जीक्यूटिव लेवल पे डाल देते हैं ताकि उनको बेसिक आइडिया हो। बट ये पेपर तो ना तो सीए में है ना ही सीएमए में है, तो ये पेपर एक ऐसा पेपर है जो आपका फ्यूचर डिसाइड करेगा। अनलिमिटेड पैसा सर आपको नहीं पता, क्योंकि मेरी वाइफ जो है, I think आपने शायद बिग फोर सीए फर्म का नाम अगर सुना हो, केपीएमजी, डिलोइट, पीडब्ल्यूसी और ईवाई, अगर आपको बताओ तो मेरी वाइफ पीडब्ल्यूसी में ना एम एंड ए डिपार्टमेंट के अंदर है। अब एम एंड ए डिपार्टमेंट है क्या, मर्जर एक्विजिशन, इस, इसी डिपार्टमेंट में जो मैं पेपर आज ले रहा हूं इसी डिपार्टमेंट के अंदर है। तो वो मुझे बताती है कि वहां पे एक एक सीएस करोड़ों की फीस लेते हैं, लाखों की फीस ले रहे हैं, सिर्फ किस लिए, अमलगमेशन मर्जर करवाने के लिए। बट उसके अंदर ये नहीं है कि चलो भाई तू यहां पे बैठ गया, तू यहां पे बैठ गया, चलो दोनों गले मिल लो, मर्जर हो गया, ऐसा नहीं होता ना भाई। ऐसा तो है नहीं सर, सर मेरा दिल और उसका दिल मैच हो गया सर, आंखों आंखों में देख लिया सर, अब हम मर्ज हो गए हैं। तो ये वो मर्जर नहीं हो रहा कि ऐसा नहीं है कि नजरें मिली थी तो मुस्कुराए तुम भी थे, ठीक है ना, तो वो चीज नहीं हो रही। मर्जर हो रहा है कंपनी का। अब जब कंपनी का मर्जर होगा उसमें बहुत सारे पॉइंट देखने के होते हैं। भाई सिंपल सी बात है, आज एक कंपनी का मर्जर हो रहा है तो क्या मार्केट में कंपटीशन खत्म तो नहीं हो रहा, तो कंपटीशन एक्ट वहां पे देखना पड़ेगा। फिर फंडिंग रेस करनी है, उसके लिए सिक्योरिटी लॉ के प्रोविजंस आएंगे। फिर कंपनीज एक्ट आप सबने पढ़ा होगा, सेक्शन टू, टू थर्टी से लेकर सेक्शन टू फोर्टी अगर आपको याद आ रहा हो, अमलगमेशन, मर्जर, डी मर्जर, वो सारे के सारे प्रोविजन इसमें इंटरलिंक है। तो ये लगा लो एग्जीक्यूटिव में जितने लॉस थे उन सब का मर्जर इस पेपर के अंदर है। ये सिंपल लॉजिक है।
ठीक है ना। मतलब उन सबका मर्जर हमें पढ़ना है। इस पेपर के अंदर आपको दिखाऊंगा बहुत सारी चीजें। तो पहली चार क्लास में आप मेरा पढ़ाने का तरीका समझ जाओगे और आप फील करोगे चार क्लास के बाद ही कि वाकई जो बेस क्लियर हुआ है ना सिलेबस का, वो हमारा अब हुआ है। ठीक है जी, चलो मैं ज़्यादा बातें नहीं करूंगा, तो अब मैं अपने सब्जेक्ट के ऊपर आता हूँ। बस एक बार मेरे को ये बता दो, क्या सारे बच्चों को मेरी आवाज़ आ रही है? तो मैं क्लास अपनी स्टार्ट करता हूँ जी। हैप्पी टीचर डे मेरे बच्चे, मेरा भिंडी, मेरा शिमला मिर्च कलर का बच्चा आ गई, आ गई, टीचर डे आ गई। अब थोड़ा क्लास भी स्टार्ट करने दो, ठीक है। अच्छा एक बात और बताऊं, आज हमारी क्लास शायद थोड़ी सी छोटी हो सकती है क्योंकि अभी ना एक बजे पार्टी है। मतलब एग्जीक्यूटिव वाले बच्चों ने कहा सर आप आना मत, हम कुछ कर रहे हैं आपके लिए, पता नहीं क्या कर रहे हैं वो तो मेरे को भी नहीं पता, तो आपको भी साथ चलना है। आप मतलब डांस वांस कर लेते हो थोड़ा सा, मतलब थोड़ा सा पार्टी वार्टी एंजॉय कर लेते हो, तो जैसे ही क्लास खत्म होगी ना हमारी सवा एक डेढ़ बजे, हम सीधा वहीं चलेंगे, ठीक है। मतलब देख लेना सर, नागिन बनते हैं लोग वहां पे, आपको दिखाऊंगा नागिन डांस, मुन्नी बदनाम हुई, मुन्ने बदनाम हुए, सब बदनाम हो रहे होंगे, तो थोड़ा सा आपको अच्छा लगेगा क्योंकि प्रोफेशनल में आए हो। टीचर्स यार वैसे ही है, और आपने आई थिंक अभी तक पार्टी भी नहीं की होगी, तो आज वो मौका है, मैं कह रहा हूँ धमाल मचा देना, ठीक है। बट पहले क्लास करेंगे, देन फिर हम कोशिश करेंगे वहां चलेंगे सीधा, ठीक है। चलो जी, इधर देखो ध्यान से, अब लाइव वाले बच्चे भी यहाँ पे एक बार ध्यान दें। अब एक बार यहाँ पे चेक करना, आपको मैं थोड़ा सा दिखा देता हूँ। एक तो ये जो नोट्स मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा ना, ये नोट्स पीडीएफ मैं आपके ग्रुप में भी डाल दूंगा, हमारा ग्रुप बनेगा, ये नोट्स आपको भी मिल जाएंगे। फिर विद इन ए वीक आठ से दस दिन के अंदर बुक भी आपके पास आ जाएगी, ठीक है ना, बुक भी आपके पास आएगी। बट स्टार्टिंग के कुछ क्लासेस के नोट्स मैं आपको दिखा दूंगा, आपको मैं एक बार दिखा देता हूँ। मतलब अभी तक मैंने सिर्फ नोट्स ना ऐसे तैयार किए हैं इस तरह से, आपको बुक मिलेगी अलग तरीके से। तो जितने भी प्रैक्टिकल एग्जाम्पल है ना, आपको मैं दिखाता हूँ, सब मैंने यहाँ पे कोट किए हुए हैं और सैकड़ों एग्जाम्पल हैं सर। मतलब आपने शायद आप आज ना आपको ये फील होगा कि आज हमने कुछ नॉलेज अपडेट की है, कि आज हम जिस कंपनी से सामान परचेस कर रहे हैं, आपको पता है अभी लेटेस्ट में अभी हुआ, रिलायंस ने कैंपा कोला को एक्वायर किया। अभी लेटेस्ट न्यूज है, जो मार्केट में कैंपा कोला आपने अगर देखी होगी कोल्ड ड्रिंक आती है, कोका कोला नहीं, कैंपा कोला। कोका कोला अलग है, कैंपा कोला अलग है। तो रिलायंस ने भी एक्वायर किया कैंपा कोला को। अब जब वो एक्वायर किया, उसमें वैल्यूएशन कैसे डिसाइड हुई, ये भी इस पेपर के अंदर डिस्कस करना है। तो मतलब ये लगा लो जो प्रैक्टिकल लाइफ में दुनिया चल रही है ना, वो सारी बातें हमें यहाँ पे वन बाय वन डिस्कस करनी है, ठीक है। तो जो भी ये नोट्स मैंने यहाँ पे हैं वो सारे के सारे मैं आपको यहाँ पे दे दूंगा, स्टार्टिंग के कुछ क्लास के, देन फिर बुक आपके पास आ जाएगी, ठीक है। चलो इधर देखो ध्यान से, तो मैं बिल्कुल बेसिक से क्लियर कर रहा हूँ जी। आप सब जानते हो न्यू सिलेबस हमारा है, ओल्ड सिलेबस वाला बच्चा आई थिंक ना तो लाइव क्लास के अंदर बैठा है, क्योंकि काफी बच्चे ओल्ड सिलेबस वाले पूछ रहे थे कि सर दिसंबर तक हमारा सीआर कंप्लीट होगा नहीं होगा। तो मैं बता दूं, जितना पोर्शन ओल्ड सिलेबस का कंप्लीट हो जाएगा वो आप कर सकते हो, नहीं तो बैच ये जो है वो न्यू सिलेबस का है। और आई थिंक सारे बच्चे न्यू सिलेबस के हैं, सबका जून 24 में एग्जाम होगा या दिसंबर 24 में एग्जाम होगा अगर आप दिसंबर की सोच रहे हो, नहीं तो मैं ये मान रहा हूं सबका जून 24 में एग्जाम है, ठीक है।
अब सुनना ध्यान से मैं कहना क्या चाह रहा हूं। तो फाइनली आज हम स्टार्टिंग कर रहे हैं, दो पेपर मैं आपको पढ़ाऊंगा। एक पेपर तो आपका है CRVI और उसके साथ में ऑप्शनल में आपने क्या लेना है, IBC। वैसे उसमें टैक्स भी है, मेरा बस चलता तो आप दोनों ले सकते हो और मैं आपको दूंगा भी दोनों। आपको मैंने वादा भी किया था कि जो बच्चे CRVI और IBC ले रहे हैं उनको टैक्स में फ्री ऑफ कॉस्ट में दूंगा। उसका रीजन क्या है कि लाइफ में कभी भी आपको पढ़ने का मन करे कि नहीं मुझे टैक्स थोड़ा पढ़ना है, आपके पास नॉलेज तो कम से कम होनी चाहिए, ठीक है। तो वो एडवांस टैक्स का पेपर जो है, रिकॉर्डेड बैच जो मेरा है, वो सारा सभी को आपको मिल जाएगा CRVI और IBC के साथ ही, ठीक है। अब यहाँ पे एक बार चेक करना चाहिए। अब जो प्रोफेशनल का न्यू सिलेबस है उसमें आप सब जानते हो आपके टोटल मिला के सात पेपर हैं और ये बहुत बार आप सुन भी चुके होंगे, पर एक बार थोड़ा सा फटाफट मैं आपको बता दूं, जिसमें आपके दो ग्रुप निकल के आते हैं, एक तो ग्रुप नंबर वन है और एक ग्रुप नंबर टू है। ग्रुप नंबर वन में कोई मेरे को बताएगा कितने पेपर हैं टोटल? चार। ग्रुप नंबर वन में आपके पेपर नंबर चार हैं। एक तो पहला पेपर दो ESG, वैसे ना जीडी सर इसको ESG कहते हैं, मैं इसको ECG कहता हूं। ECG इस, पता क्या होता है ECG क्या होता है? जिससे हार्ट बीट चेक होती है। सबसे ज्यादा मॉड्यूल इसका है, साढ़े आठ सौ पेज का। हार्ट बीट आपकी तेज हो गई ना, इसलिए मैंने इसका नाम ECG रखा हुआ है। मतलब जितने मॉड्यूल हैं सबसे ज्यादा पेजेस जो हैं सर, इन्होंने बहुत पेज बढ़ाए हैं इसके अंदर। मेरे ख्याल से लास्ट टाइम जो ओल्ड सिलेबस था साढ़े छह सौ पेज के अंदर मॉड्यूल खत्म, और भाई साहब अब साढ़े आठ सौ पेज, मतलब आप सोच पा रहे हो दो ढाई सौ पेज एक पेपर में इंक्रीज कर देना। उसका रीजन क्या है? क्योंकि हमारी वैल्यू ही गवर्नेंस से है। आगे जाके हमें करना ही क्या है, कॉर्पोरेट गवर्नेंस। तो इसलिए उन्होंने बहुत ज्यादा सिलेबस इसके अंदर बढ़ाया है, बट घबराने की बात नहीं है, बहुत लॉजिकल, आपको मजा आएगा। तो पेपर नंबर वन जो है वो ESG, मैं इसे कहता हूं ECG, ठीक है जी। उसके बाद पेपर नंबर टू ड्राफ्टिंग, ठीक है जी, सेम ओल्ड के अंदर भी था, न्यू के अंदर भी है, तो ये आपको एक नया पेपर पढ़ने को मिलेगा। I think company law में भी आपने कुछ पोर्शन शायद ड्राफ्टिंग का किया होगा एग्जीक्यूटिव लेवल पे, ठीक है। उसका एक्सटेंडेड वर्जन बहुत बड़े लेवल पे वो इस पेपर के अंदर आपका आएगा, जो आपको अंकुश सर पढ़ाएंगे। उसके बाद फिर पेपर नंबर थ्री आपका आ गया, ड्यू डिलीजेंस का हो गया जी, पेपर नंबर थ्री आपका ये आएगा। और पेपर नंबर फोर फिर आपका इलेक्टिव है। अब इलेक्टिव में से वो आपकी मर्जी आपने क्या चूज करना है, बट मेजरली जो मैंने देखा है लोग दो चूज कर रहे हैं, या तो CSR या IPR, ठीक है ना। मतलब मैं ये नहीं कह रहा कि बाकी बेकार हैं, बाकी भी चूज कर सकते हो, ठीक है जी, बट ये देख के चूज मत करना कि किसका मॉड्यूल का पेज कम है। देखो आपको मैं एक छोटी सी बात बताऊंगा, अब आप प्रोफेशनल में आ चुके हो, आपने आपको ना फील करो आप, सर मजाक की बात नहीं, एग्जीक्यूटिव वाले बच्चे उनको पता लगा ना यहाँ प्रोफेशनल की क्लास है, सुबह मत्था टेक के गए हैं, कह रहे जय, ओ my God, भगवान बैठे हैं अंदर हमारे। हाँ आप फील करो, आप हो प्रोफेशनल में, कई बच्चों को फीलिंग ही नहीं आ रही, तो अपना थोड़ा सा बैठा भी ऐसे करोगे, I am CS professional ना, कम ऑन यार, बस।
आराम से बात कर, एग्जीक्यूटिव कहीं का। <laughs> ओ माय गॉड, ठीक है, मतलब फील होनी चाहिए कि अंदर हाँ हम प्रोफेशनल के अंदर हैं। तो दो वैल्यू हैं फ्यूचर में, एक तो सी एस आर, आप ये भी चूज कर सकते हो, देन आईपीआर। देखो जी बाकी आपकी मर्जी है। एक बच्चे की मेरे से लड़ाई हो गई लाइव, लड़ाई मतलब कई बच्चे होते हैं ना, क्या था गाबा सर की ऐसे की तैसी। मैंने कहा आईपीआर और सीएसआर लेना, कह रहा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्यों नहीं कह रहे, तुम्हें आता नहीं क्या? मैंने कहा यार क्या बेकार की बात है नालायक, कि तुम्हें आता नहीं क्या। मैंने कहा ये क्या मतलब हुआ? मैंने कहा भाई मैं पहली बात तो मॉड्यूल वन पढ़ाता नहीं, और दूसरी बात आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस दुनिया सीख रही है सर। चैट जीपीटी जो है हर इंसान उसके पीछे लगा हुआ है, और सिंपल सी बात है वो हमारी लाइन ही नहीं है ना यार, हम कोई आईटी फील्ड से थोड़ा है। उसने इंस्टीट्यूट ने क्यों डाला कि अगर किसी का इंटरेस्ट है उस फील्ड में जाने का तो सीख ले, बट हमारे काम जो है उससे रिलेटेड हमारे पास काम ही नहीं आएगा ना। मैं ये नहीं कह रहा, मैं दोबारा बोल रहा हूँ वैल्यू नहीं है सर, आपने लेना है मेरी बला से आप ले लो, मेरे को कुछ, कुछ मत कहना कि सर ने मना किया था, ना ना बिल्कुल नहीं कह रहा, मर्जी आपकी है। बट ये लाइन ऐसी है जो नॉर्मली आईटी वालों की है, उनको अच्छी नॉलेज। आप खुद बताओ यार, आप एक्सेल तो चलाना नहीं आता आपको, बच्चा कह रहे हैं ये क्या मतलब है, नहीं आता है, झूठ मत बोलना, आता है एक्सेल नहीं, फॉर्मूले आते हैं एक्सेल में, फॉर्मूलेज होते हैं इतने सारे आते हैं, और तुम सीखोगे artificial intelligence, chat GPT. Chat GPT सीखने बैठ गए ना सारा सिलेबस भूल जाओगे, इतना डेप्थ है उसके अंदर। मैं सही बता रहा हूं आपको सर, वो चैट जीपीटी ही अपने में पूरा प्रोफेशनल है, और नहीं पता पेपर कहां से आएगा, ना कोई स्कैनर ना कोई कुछ, क्या कर लोगे तुम सर? आईपीआर तो पहले भी है ना, उसका मार्केट में कुछ ना कुछ तो मिल जाएगा, कहां ढूंढोगे भैया मेरे को चैट जीपीटी के बारे में कुछ बता भाई, स्कैनर लेके आ, वो कहां से लाएगा स्कैनर? वो बोलेगा भाई कौन सा पीपीटी, क्या पीपीटी, क्या पी पीपीटी, क्या चैट जीपीटी, भाई साहब चैट जीपीटी, वो पीपीटी पे अटक जाएगा। तो सिंपल सी बात है, वो आपकी मर्जी है जी, वो आप देख लेना, बस दो पेपर में से जो भी आप सिलेक्ट करो वो देख लेना आप, डन है ना। अब जो जिसने किया मैं उसमें नहीं जा रहा, क्यों किया वो आपकी मर्जी। फिर आ जाओ, अब है हमारा सबसे प्यारा ग्रुप, ओए होए होए, ओ माय गॉड, इससे तो होने वाला है प्यार आपको। अब जो ग्रुप नंबर टू है ना, अब ग्रुप नंबर टू में आपके सिर्फ और सिर्फ तीन पेपर हैं। सबसे पहला पेपर अभी आपको सर पढ़ाकर गए, that is strategic management and corporate finance, ये पेपर नंबर फाइव मैंडेटरी में है। फिर आता है सबसे खतरनाक पेपर, जिससे आप, मैं कह रहा हूं खून में ना मिक्स हो गया फिर कह देना। पेपर का नाम एक बार बोलना क्या है, कॉर्पोरेट रीस्ट्रक्चरिंग वैल्यूएशन और इंसॉल्वेंसी, ये आपका पेपर का नाम है, ये भी पेपर मैंडेटरी में है। फिर आता है इलेक्टिव। अब इलेक्टिव में ना काफी सारे पेपर हैं जो इसमें ऑप्शन ही नहीं है, आपको लेना ही क्या है, आईबीसी। मैं दोबारा कह रहा हूं, टैक्स तो मैं आपको वैसे दूंगा, कई बच्चे लेबर लॉ भी ले रहे हैं, देखो मैंने कहा ना उनकी मर्जी है, बट आईबीसी इसलिए आप समझ सकते हो चालीस नंबर का आईबीसी हमने सीआर के अंदर पढ़ना है। और सर पूरी मार्केट खुली आईबीसी में। आपको मैंने भी ना एक मैंने वीडियो डाली थी यूट्यूब पे, एक बात बताना आप मुझे बताओ, डेली कितनी कंपनियों के आईपीओ आ रहे हैं?
आप एक बार डीमैट पे जाकर, आपका जो डीमैट अकाउंट है ना, आप उस पर जाके चेक करना सर, इतने सारे आईपीओ की लिस्ट है जो टू बी अनाउंस में है। हर हर स्टार्टअप कंपनी धीरे धीरे आईपीओ लेके आना चाह रही है। अब क्या कंपनी ने, सिंपल बात बताओ, क्या लोन लिए होते हैं, नहीं लिए होते? क्या हर कंपनी लोन रीपे कर पाती है? तो डिफॉल्ट करती है। उस डिफॉल्ट जब होगा कंपनी का तो उस केस को हम कहते हैं इंसॉल्वेंसी। इंसॉल्वेंसी इंसॉल्वेंसी मींस क्या? एक ऐसी अवस्था जिसमें आप अपने डेट पे नहीं कर पा रहे, दैट इज इंसॉल्वेंसी ना। पहली बात तो समझ लो, इंसॉल्वेंसी किसी इंडिविजुअल की नहीं होती, कंपनी की नहीं होती, सबके साथ हो सकती है। ये बहुत सारे बच्चों के दिमाग में गलत फहमी है, इंसॉल्वेंसी कंपनी से लिंक है। आंसर इज नो। यार मैं भी तो इंसॉल्वेंट हो सकता हूं। मैंने आपसे लोन लिया, मैं लोन आपका नहीं पे कर पा रहा, मैं इंसॉल्वेंट पे नहीं आ गया। और जो हमारे सिलेबस में इंसॉल्वेंसी इलेक्टिव पेपर है सौ नंबर का, आपको मैं दिखाऊंगा, उसमें इंसॉल्वेंसी इंडिविजुअल की भी है। आपने, मुझे नहीं पता एग्जीक्यूटिव के अंदर जो पढ़ी होगी, शायद वो आपने सी I R P वो पढ़ा होगा, सेक्शन नंबर याद है थोड़ा बहुत, सेक्शन नंबर सिक्स से लेके फिर आगे सेवेंटी सेवन तक चलता है C R I P concept. तो मे बी आपने जो पढ़ा है, बट यहाँ पे उससे बहुत आगे है। तो अगला पेपर जो हमारा ये है, एक बार चेक करना लाइव वाले बच्चे जी मेरी आवाज आ रही है? नेट तो आ गया यहाँ पे। हेलो, लाइट चली गई, क्लास आ गई है? अच्छा अच्छा ठीक है ठीक है ठीक है, बीच में बंद हो गई थी ना, चलो ठीक है ओके। चलो जी इधर देखो ध्यान से। तो अब मुझे एक बार यहाँ पे बताओ जी, अब पहले एक बार मैं आपको पैटर्न बता दूं। जो हमारा पेपर का पैटर्न है आप सब जानते हो, वो एमसीक्यूज बेस्ड नहीं है, ठीक है जी, वो सारा का सारा क्या हमारा डिस्क्रिप्टिव है। अब डिस्क्रिप्टिव का मतलब कोई भी क्वेश्चन आपको एमसीक्यूज नहीं दिखेगा, मतलब बड़े बड़े क्वेश्चंस आएंगे, केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन आएंगे, वो हमें सोल्व करने पड़ेंगे, बस ये बात ध्यान देना। और जो फिर उन्होंने बोला जो इलेक्टिव पेपर है ना, वो डिस्क्रिप्टिव भी है और ओपन बुक भी है, मतलब सिर्फ इलेक्टिव, बाकी पेपर नहीं कह रहे। अच्छा इलेक्टिव कौन कौन से हैं? या तो आपने सीएसआर लिया होगा या आईपीआर लिया होगा वो, और दूसरा क्या हो गया आईबीसी। ये क्या है, ओपन बुक भी है और दूसरा क्या है, डिस्क्रिप्टिव भी है, ये बात ध्यान दो। फिर एक बात इंस्टीट्यूट ने बहुत अच्छी की है, मैं उसको अप्रिशिएट करता हूं, आपको भी थैंक यू बोलना चाहिए कि उन्होंने पंद्रह मिनट अब हमें एक्स्ट्रा दिए हैं पेपर पढ़ने के लिए। ये बहुत बढ़िया बात की उन्होंने, और दिसंबर से ही दिए हैं, ये जून 24 से नहीं है। जिनके एग्जाम में भी दिसंबर में है, उस हर बच्चे को, चाहे वो एग्जीक्यूटिव में हो प्रोफेशनल में हो, पंद्रह मिनट पेपर पढ़ने के लिए मिलेंगे। बट इसका एडवर्स भी है, आप समझ पा रहे हो क्या? इंस्टीट्यूट कह रहा है पंद्रह मिनट दे रहा हूं, पढ़ ले और सोल्व करके दिखा दे।
ये भी हो सकता है सर पंद्रह मिनट एक्स्ट्रा का मतलब इंस्टीट्यूट पागल नहीं है, मैं आपको बार बार कह रहा हूं, मतलब वो ये पढ़ने को दे रहा है कि पहले क्वेश्चन समझ लो फिर सोल्व करना, जल्दबाजी मत करना। और ये सीए के अंदर पहले से मिलते थे, अब इन्होंने सीएस के अंदर भी कर दिया और बहुत अच्छा स्टेप इन्होंने लिया है। मैं कह रहा हूं सर बच्चे को ना तीन घंटे के अंदर पैनिक हो जाता है, अब सवा तीन घंटे हैं, आपको पता है। अच्छा और एक बात और, पंद्रह मिनट पहले सिर्फ पेपर मिलेगा आपको, लिखने की शीट नहीं मिलेगी, वो मिलेगी पूरे टाइम पर ही। पंद्रह मिनट सिर्फ पेपर मिलेगा, पंद्रह मिनट। अब देखो पंद्रह मिनट में क्या करना आपने, आपने ये चेक करना कौन सा क्वेश्चन आता है कौन सा नहीं आता, वो टिक करो, उसके बेस पे सोल्व करो। तो बहुत ही वेलकम स्टेप इंस्टीट्यूट ने लिया है कि हर पेपर से पहले आपको पंद्रह मिनट मिलेंगे, आराम से क्वेश्चन चेक करो कि हमें क्वेश्चन कौन सा करना है, उसके बेस पे आप सोल्व करो, बस ये पर ध्यान दो। तो ये बात भी आप ध्यान देना। तो आपके एग्जाम में सवा तीन घंटे का पेपर होगा, पंद्रह मिनट, और जो बच्चे पांच पांच दस दस मिनट पहले पहुंचते हैं, अब टाइम सबको पहुंचना पड़ेगा, नहीं तो आपके पंद्रह मिनट गए, ये बात ध्यान देना चाहिए। क्योंकि ना कई बच्चे पहले का तीन घंटे मिलते थे कि बच्चे दस मिनट पहले पहुंच रहे हैं, तो कम से कम आधा घंटा पहले पहुंच जाओ ताकि एंट्री हो, पंद्रह मिनट पहले पेपर आपके हाथ में आ जाए, उसको आराम से पढ़ो, जो जो क्वेश्चंस आते हैं उसके बेस पे आप सोल्व करना स्टार्ट करो जी। ठीक है जी। अब यहाँ पे आओ जी, अब पेपर का पैटर्न मैंने आपको बता दिया, प्रोविजन बेस आएगा, उसमें केस स्टडीज भी आएंगी, डिसाइडेड केस लॉज भी आएंगे, मतलब केस स्टडीज भी आएंगे आपके एग्जाम में। केस स्टडी और केस लॉ के अंदर फर्क पता है ना, केस लॉ का मतलब डिसाइडेड केस लॉ हो गया, और केस स्टडी का मतलब प्रोविजन को पकड़ के कोई केस स्टडी बना देना, उसके बेस पे आपसे आंसर पूछना, तो वो भी हमारे एग्जाम में आएगा। और मेजरली क्वेश्चन जो होंगे वो केस स्टडी बेस होंगे। तो हम क्लास में काफी सारी केस स्टडी करेंगे प्रैक्टिकल लाइफ वाली, उसके बाद फिर प्रैक्टिकल क्वेश्चन भी आएंगे। अब बच्चा कह रहा है सर प्रैक्टिकल क्वेश्चन आएंगे, सर प्रैक्टिकल क्वेश्चन कहां पे आएंगे? वैल्यूएशन, जो बीस नंबर का हमारे सिलेबस के अंदर वैल्यूएशन है ना, वो सारा प्रैक्टिकल है। आपने शायद थोड़ा बहुत सिक्योरिटी लॉ अगर पढ़ा हो, उसमें हमने देखा प्रैक्टिकल क्वेश्चंस आते हैं सिक्योरिटी लॉ में, तो अगर आपको वो अच्छे लगते हैं फिर तो वैल्यूएशन बहुत अच्छा लगेगा। ये लगा लो सेम पैटर्न पर है, मुश्किल नहीं है। तो बीस नंबर में आप ये मानो दस से पंद्रह नंबर के प्रैक्टिकल क्वेश्चन है कैलकुलेशन वाले, और बाकी सारा पेपर केस स्टडी बेस है। ठीक है जी। अब मैं आ रहा हूं फाइनली अपने पेपर पे, that is group number two, paper number two हमारा है, और साथ में थ्री पॉइंट फाइव मतलब आईबीसी और पेपर नंबर टू, इसको हम स्टार्ट कर रहे हैं। मैं पूरी क्लास से एक बार रिक्वेस्ट करूंगा, सारे बच्चे एक बार दोबारा से पेपर का नाम बोल दें क्या लिखा है, corporate restructuring valuation and insolvency. अब बहुत ध्यान सुनना, अगर आपने यहां पे ऊपर चेक किया हो ना सर, यहां पे ध्यान से पढ़ना, ये रहा पेपर आपका, पेपर नंबर टू। आपको मैं मॉड्यूल भी दिखा दूं आपके इंस्टीट्यूट का, ये पेपर का मॉड्यूल है, पिंकी, थोड़ा समझ गए ना। अब कौन सा पिंक है वो आपको पता है, वो आप देख लो कौन सा पिंक है, बट पिंक कलर का है। एक बार मॉड्यूल में पेपर का नाम पढ़ना क्या लिखा है, कॉर्पोरेट रीस्ट्रक्चरिंग वैल्यूएशन एंड, और जो इन्होंने पेपर दिया है वो पेपर जो दिया है वो इन्होंने ये वाला पेपर दिया है, कॉर्पोरेट रीस्ट्रक्चरिंग वैल्यूएशन इंसॉल्वेंसी के साथ में लिक्विडेशन एंड वाइंडिंग अप।
मैं इसलिए कह रहा हूं कि मॉड्यूल कुछ अलग कह रहा है, उसकी हेडिंग कुछ अलग कह रही है और मैटर कुछ अलग है। मतलब हमारे सिलेबस में सिर्फ इंसॉल्वेंसी नहीं है 40 नंबर में, लिक्विडेशन भी है और वाइंडिंग अप भी है। और आप सब जानते हो लिक्विडेशन और वाइंडिंग अप लिंक करता है कंपनीज एक्ट से। आपने शायद वहां पे सेक्शन थोड़े बहुत पढ़े होंगे, बट मैं ये मान नहीं रहा कि आपने पहले पढ़े हैं, मैं बिल्कुल जीरो से लेके चलूंगा जी। तो सिंपल सी बात है, पेपर हमारा कॉर्पोरेट रिस्ट्रक्चरिंग का है, फिर हमारा वैल्यूएशन है, फिर इंसॉल्वेंसी भी है, लिक्विडेशन भी है और वाइंडिंग अप भी है जी। अब थोड़ा सा इसकी बाइफर्केशन देख लेते हैं जी। अब जो ये बाइफर्केशन है 40 नंबर का हमारे सिलेबस में क्या आएगा, कॉर्पोरेट रिस्ट्रक्चरिंग। फिर 20 नंबर का हमारे एग्जाम के अंदर क्या आएगा, वैल्यूएशन, और फिर 40 नंबर का आएगा insolvency, liquidation and winding up. ये हमारे सिलेबस में 40 नंबर का है। और जो ये 40 नंबर का हमारे सिलेबस में है, ये हमारी हेल्प करेगा, किसमें हेल्प करेगा, जो इंसॉल्वेंसी का पेपर है जो 100 नंबर का है उसमें हेल्प करेगा। तो आप एक बात समझ लो, जो इंसॉल्वेंसी आपको पढ़ना है वो 40 नंबर का नहीं पढ़ना, टोटल मिला के 140 नंबर का इंसॉल्वेंसी में पढ़ना है। आप समझ सकते हो इंस्टीट्यूट किस तरफ कह रहा है कि तुम्हारी वैल्यू आगे क्या है। मतलब 140 मार्क्स एक पेपर के लिए आप समझ सकते हो, 40 नंबर सीआर में, 100 नंबर आईबीसी में, 140 मार्क्स का सिर्फ और सिर्फ आईबीसी है। तो आईबीसी में कितनी डेप्थ होगी आप खुद समझ सकते हो। क्या मेरी बात समझ में आ रही है आपको? अच्छा एक बात मैं और बताऊं, ग्रुप 2 कितने नंबर का टोटल? 300। 300 में से 140 किसके हैं? इंसॉल्वेंसी के। आप देख लो कितना मेजर पार्ट है। मतलब सर 50%, अप्रोक्सीमेट 50% हो गया, 50% पोर्शन तो सिर्फ आईबीसी का ही है। 100 नंबर का पहला पेपर हो गया, फिर 40 20, 40 का ये, 100 का वो, 140 मार्क्स का पेपर सिर्फ एक हमारा है आईबीसी का जी। क्या मेरी बात समझ में आती है जी? तो अब यहां पे एक बार चेक करना, एक तो हमारा कॉर्पोरेट रिस्ट्रक्चरिंग 40 नंबर, वैल्यूएशन 20 नंबर और ये वाला पेपर 40, इससे लिंक करेगा इंसॉल्वेंसी, टोटल मिला के 140 मार्क्स का इंसॉल्वेंसी है। बस ये पर ध्यान दो। फिर एक छोटी सी बात और बताता हूं आपको। अब जैसे इस पेपर में ना, जैसे अमेंडमेंट्स आती थी टैक्सेशन में, इसमें भी बहुत सारी अमेंडमेंट्स आती हैं। आप समझ सकते हो क्यों, क्योंकि डेली बेस पे कुछ ना कुछ हो रहा है। कभी ये कंपनी उससे मर्ज हो रही है, कभी हाई कोर्ट की जजमेंट आ गई, कभी सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट आ गई, कभी कोई सर्कुलर आ गया, कभी कोई नोटिफिकेशन। ये मान के चलना सर, ये टैक्स से कुछ ज्यादा अलग नहीं है, यहां भी अमेंडमेंट्स बहुत है, वहां भी अमेंडमेंट्स बहुत थी। अब फिर सेकंड पर्चा के क्वेश्चन क्या आता है कि सर अमेंडमेंट जो पढ़नी है वो कहां तक की पढ़नी है। तो बता दूं, जिनके एग्जाम भी दिसंबर में है उनको अमेंडमेंट पढ़नी है थर्टी फर्स्ट मई तक की, और जिनके एग्जाम भी जून के अंदर हैं उनको अमेंडमेंट पढ़नी है 30 नवंबर। अच्छा, आज हमारी डेट क्या है? 5 सितंबर, टीचर डे। आज हमारा बैच स्टार्ट कब हो रहा है? टीचर डे पर, 5 सितंबर याद रहेगा ये तो हमेशा। अब और इस बैच का नाम भी क्या है? Ranker's Batch. जितने बच्चे भी मेरे सामने बैठे हैं, अगर बोथ ग्रुप वाले हो, ये अपनी बुक में लिख लो, मैं वादा कर रहा हूं आपसे, आपका रैंक आ सकता है अगर आप कुछ बातों को मान लोगे बस। प्रोफेशनल में रैंक लाना मुश्किल नहीं है, एग्जाम में फिर मुश्किल है। उसका रीजन है क्योंकि प्रोफेशनल के अंदर बोथ ग्रुप बच्चे देता ही नहीं।
और जो देता है वो फिर जिस तरह से देता है वो आपको पता ही है। अगर आप सही तरीके से दोगे ना तो सर रैंक बहुत ईजी बनता है प्रोफेशनल के अंदर। ठीक है, तो जितने बच्चे इस टाइम बैठे हैं, मैं टारगेट लेके चलूंगा, ये इवन पूरे अरुण सर हो गए चाहे अंकुश सर हो गए, सब एक एम लेके चलेंगे कि आप में से काफी सारे बच्चों का रैंक आना चाहिए, उस लेवल की हम तैयारी करके चलेंगे। अब सुना ध्यान से, तो अगर आपके एग्जाम जून में है, अमेंडमेंट कहां तक, यानी तीस नवंबर। अब एक बात बताओ, आज सितंबर है, अगला महीना क्या है? अक्टूबर, उससे अगला महीना, फिर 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 ऐसे कर करके जून आ जाएगा। अब जून में अगर एग्जाम है तो तीस नवंबर तक जो अमेंडमेंट्स आएंगी ना, बस वो पढ़नी है। हमारा बैच खत्म होगा अप्रोक्सीमेट जनवरी और फरवरी में, तो ऑब्वियस सी बात है तब तक हमारी सारी अमेंडमेंट हो चुकी होंगी। मैं इसलिए कह रहा हूं सर, आप वही एग्जी वाली गलती करोगे, बार बार मैसेज करोगे सर ये मर्जर हो गया नया, इसमें कुछ मतलब केस स्टडी आई है तो क्या ये हमें डिस्कस करनी है? आंसर is no. तीस नवंबर तक जो अमेंडमेंट्स आई होंगी वही डिस्कस करनी है, उसके बाद का सिंगल चेंज भी तुम्हारे एग्जाम में नहीं आएगा। तो ये दिमाग में बिठा लेना, अगर जून में एग्जाम है तो तीस नवंबर तक की अमेंडमेंट हमें डिस्कस करनी है और कुछ हमें डिस्कस नहीं करना। क्या बात क्लियर है? पक्का पक्का? चलो जी, अब आ जाओ यहां पे। अब इधर देखो ध्यान से, थोड़ा सा पेपर का पैटर्न भी देख लो। अब एक बात मेरे को बताना, एग्जीक्यूटिव में याद है आपने गोले वोले भरे थे? भरे थे टैक्स में, और किस में भरे थे? सी एफ अपना एफ एम में और टैक्स में और अकाउंट्स में गोले भरे थे। अब ये तो पता है इसमें गोले नहीं भरने, पेपर इसमें कैसा आएगा? डिस्क्रिप्टिव। अब सुनो पैटर्न क्या रहेगा, ये बहुत जरूरी है, आपको पहले से पता होना चाहिए। और जो मैं बातें कर रहा हूं ना, आप ये मत सोचना हर क्लास में होंगी, ये सिर्फ पहली क्लास में हो रही है, क्योंकि मुझे बताना है आपको पेपर हम जो पढ़ रहे हैं वो है क्या। अब जो ये पेपर हमारा सौ नंबर का आने वाला है उसका पैटर्न क्या रहेगा। बच्चा करे यार गाबा सर एक बात बताओ, तुम्हें कैसे पता पैटर्न? पेपर तो अभी हुए नहीं, पेपर अभी हुए नहीं, आपने पेपर लीक कर दिया क्या? ये मैं नहीं कह रहा, आधे टीचरों को नहीं पता। इंस्टीट्यूट ने जो मॉड्यूल नया इशू किया है उसके लास्ट में पेपर दे रखा है। अब मॉड्यूल तो किसी ने खोले नहीं, या खोले तो फिर लास्ट तक कभी कोई गया ही नहीं। अब अगर आप चेक करोगे, ये जो मॉड्यूल आपका है ना, ये वाला, इसके बिल्कुल लास्ट में मैं आपको दिखाऊं, ये देखो उसने सैंपल पेपर दिया है कि हम जो पेपर पूछेंगे न्यू सिलेबस के अंदर, वो जो पूछेंगे वो इस तरह से पूछेंगे। ये आपको मैं दिखा देता हूं जी। अच्छा, इसमें से मैंने काट के यहां पे लगा दिया, ये देखो, ये रहा, ये देखो, ये बिल्कुल लास्ट में दिया हुआ है, professional programme corporate restructuring valuation insolvency group two paper six. वैसे मैं पेपर टू कह रहा हूं बट पेपर सिक्स है, ये पूरा पैटर्न दिया हुआ है, इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम के अंदर आएंगे। अब टोटल मिला के सुनो ध्यान से भी, टोटल मिला के कितने क्वेश्चन आने हैं? टोटल मिला के क्वेश्चन आने हैं आठ, इसको मैं लिखवाऊंगा अभी। टोटल पेपर में आठ क्वेश्चन आने हैं, जिसके ट्वेंटी क्वेश्चन सब पार्ट होंगे।
वैसे आठ होंगे, one two three four five six eight, उसमें सब क्वेश्चन जो होंगे वो ट्वेंटी होंगे। क्या बात समझ में आ गई? सबसे पहला पेपर जो बनेगा वो बनेगा part number one, that is corporate restructuring, चालीस नंबर का। क्वेश्चन नंबर वन जो आएगा मैंडेटरी है, सबको करना होगा वो, उसमें कोई ऑप्शन नहीं है। Part number A, part number B, part number C, पाँच नंबर का हर पार्ट होगा, तीनों पार्ट आपको मैंडेटरी है, आपको आंसर करके आना है। फिर क्वेश्चन नंबर टू और टू ए, इन दोनों में से ऑप्शन है। आहा, मतलब दो में से एक करना है, यस, या टू या टू ए, बट ये नहीं सर मेरे को टू का ए आता है और टू ए का बी आता है और फिर टू का सी आता है, क्या ये मेरा एक क्वेश्चन पूरा हो गया? आंसर इज नो। या तो टू करो या वो तुम्हें चूज करना है कि तुम्हें करना कौन सा है। इंस्टीट्यूट ने कहा तीन पार्ट टू में भी है, तीन पार्ट टू ए के अंदर भी है, जो तीनों में से सही तक आते हैं वो तू कर ले, ये ऑप्शन है। और हर क्वेश्चन बनेगा पाँच नंबर का, अगेन ऑप्शन बिटवीन टू और टू ए, ये आपकी मर्जी है। फिर क्वेश्चन नंबर थ्री आएगा जी, ऑप्शन नंबर ए और बी, ये मैंडेटरी है, तो मतलब कौन कौन से मैंडेटरी हो गए? फर्स्ट और थर्ड, ये मैंडेटरी है। और ऑप्शन किसमें आ रहा है? सेकंड में, टू और टू ए। तो ये बात क्लियर है। अब अगर आप काउंटिंग करोगे चालीस नंबर पूरे हो गए, पंद्रह पंद्रह तीस और दस, चालीस नंबर का सीआर खत्म। इस तरह से बनेगा पेपर आपका, जो सीआर कॉर्पोरेट रिस्ट्रक्चरिंग का पेपर है चालीस नंबर का, इस तरह से बनेगा। फिर अगला पार्ट जो होगा, सबसे दिक्कत है वैल्यूएशन में, क्योंकि दो क्वेश्चन बनेंगे और दोनों के दोनों मैंडेटरी हैं, और बच्चा इसी में मार खाता है। सर प्रैक्टिकल फिर यहाँ पे आ गया, हमने तो सोचा था टैक्स गया, जान छूट गई हमारी, ठीक है। फिर यहाँ पे आएगा, यस आएगा। और आपको मैं, आपको मैं दिखाता हूँ, ये आपके पेपर इंस्टीट्यूट का ही है, ये देख लो, एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन ये, एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन इन्होंने ये दिया हुआ है, दस नंबर का प्रैक्टिकल दिया है, और आज तक पेपर में पंद्रह नंबर तक के प्रैक्टिकल बने हैं और मैंडेटरी है, इसमें कोई ऑप्शन नहीं है। तुम अगर कहो कि सर मुझे ऑप्शन मिलेगा, आंसर इज नो। दो ही क्वेश्चन बनने हैं, दोनों में दो दो पार्ट होंगे और ये चारों के चारों मैंडेटरी हैं, ये वैल्यूएशन तुम्हें करना ही करना पड़ेगा। इट मींस अगर तुम नहीं कर रहे तो ये समझ लो दस नंबर तो गए, क्योंकि दस के दस तो प्रैक्टिकल आने ही है सर। आज तक दस से कम प्रैक्टिकल बना नहीं और पंद्रह से ऊपर नहीं बने, तो दस से पंद्रह के बीच में घूम रहे हैं, तो ये मान लो तीन क्वेश्चन प्रैक्टिकल हमें करने हैं। वो किस तरह के प्रैक्टिकल होंगे वो भी हम डिस्कस कर लेंगे। वो ये नहीं है टैक्स निकालना है हमें, यह है कि जब भी कंपनी का मर्जर होता है तो गुडविल की वैल्यू निकालनी होती है, तो उसमें गुडविल की वैल्यू के निकालने के मेथड कौन कौन से होते हैं वो सारी बातें हमें यहाँ पे देखनी पड़ेंगी। उसके बाद जी फिर आपका आएगा इंसॉल्वेंसी, इंसॉल्वेंसी आ जाओ, इंसॉल्वेंसी पार्ट नंबर थ्री। फिर बनेगा जी क्वेश्चन नंबर सिक्स आपका। क्वेश्चन नंबर सिक्स में तीन पार्ट होंगे, part number A, part number B, part number C, और पाँच नंबर का हर पार्ट, तीनों पार्ट मैंडेटरी हैं, ये बात ध्यान देना।
फिर आपका क्वेश्चन नंबर सेवन और सेवन ए, फिर ऑप्शन आ गया इंसॉल्वेंसी में। अब मुझे बताओ ऑप्शन कहां कहां पे आ गया, बताओ। एक तो एक तो सीआर में आ गया और दूसरा इंसॉल्वेंसी में। सीआर में कौन से क्वेश्चन में आ गया? टू में, और इसमें कहां पे आ गया? सेवन। उसमें टू और टू ए, इसमें सेवन और, ये बात ध्यान देना। तो पूरे पेपर में दो ऑप्शन मिलेंगे, टू और टू ए, सेवन और सेवन ए, ये आपके सामने है। और फिर क्वेश्चन नंबर एट है, ये भी मैंडेटरी है। तो टोटल आठ क्वेश्चन बनेंगे, उसके सब क्वेश्चन जो होंगे वो बीस होंगे। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? तो मतलब 130 नंबर का पेपर बनेगा जिसमें अटेम्प्ट हमें करना है 100 नंबर का। है 130, सही बोला मैंने? यस। 15 का वो ऑप्शन, 15 का बाद में ऑप्शन, तो 130 मार्क्स के पेपर में से अटेम्प्ट हमें करना है 100 नंबर, और पेपर अटेम्प्ट करने से पहले 15 मिनट आपको एक्स्ट्रा मिलेंगे, ये मैं आपको बता चुका हूं जी। अभी तक हमने कुछ पढ़ा नहीं है, बट मैंने आपको बेसिक सारा बता दिया, ठीक है, कितने कितने नंबर का पेपर है, ठीक है, कैसे हमारे एग्जाम आएंगे, ये सारी बातें आपके सामने हैं। अब जाके हम स्टार्ट करेंगे अपनी क्लास से। यहां तक कोई दिक्कत तो नहीं है? पक्का पक्का बिल्कुल क्लियर हो गया? चलो जी, अब ये पेपर आपका दिया हुआ है इंस्टीट्यूट ने, तो मैं आपके ग्रुप में डाल दूंगा पीडीएफ, उसमें आप देख लेना। ये सारा paper almost case study base है, कोई सिंपल क्वेश्चन बिल्कुल नहीं बना, सारी केस स्टडी बनी है, बहुत बढ़िया बढ़िया। और फिर ये वैल्यूएशन के अंदर प्रैक्टिकल क्वेश्चन बने हैं, देन फिर क्वेश्चन बने आईबीसी, अगेन आईबीसी के अंदर भी इन्होंने केस स्टडी बेस डाले हैं, ये बात ध्यान दो जी, ठीक है। अब यहाँ पे आ जाओ थोड़ा सा, इसको बाद में डिस्कस करूंगा कि रैंक वैंक कैसे लेनी है, ये थोड़ी देर के बाद आएंगे। अब यहाँ पे आ जाओ जी। अब सबसे मेन पॉइंट ये निकल के आ रहा है कि जो हमारा पेपर है CRVI का, उसमें टोटल मिला के टॉपिक कौन कौन से कवर हैं और हमें इस पेपर में क्या सीखने को मिलेगा। एक बात मेरे को सोच के बताओ सर, एक बार दोबारा से ना पेपर का नाम बोल देना क्या है, शॉर्ट फॉर्म बोलो, शॉर्ट फॉर्म क्या है? CRVI। इसके तीन टुकड़े हैं, इस पेपर के तीन टुकड़े हैं। एक तो कौन सा है CR, एक कौन सा है V, एक कौन सा है I। और जो ये I है वो कनेक्ट हो रहा है इलेक्टिव में इंसॉल्वेंसी से। मेरी बात समझ में आ रही है ना? मतलब ये पेपर किसमें कनेक्ट हो रहा है? इलेक्टिव में इंसॉल्वेंसी। तो 100 और 40, 140 ही हो गया, वैल्यूएशन 20 का, सीआर जो हमारे एग्जाम में 40 का है। मेरा पूरी क्लास का क्वेश्चन है सर, अब एक टॉपिक हमारे सिलेबस में कॉर्पोरेट रीस्ट्रक्चरिंग, उस पर हम बाद में आएंगे। पहले मेरे को नॉर्मल बताओ रीस्ट्रक्चरिंग क्या होती है, जो आपके मन में आ रहा है, बेसिक बेसिक बातें बताओ क्या होती है। क्या चीज? मर्जर अमलगमेशन, ओके। अच्छा एक बात बताना, मैंने क्वेश्चन क्या पूछा? मैंने पूछा रीस्ट्रक्चरिंग क्या होती है। क्या मैंने रीस्ट्रक्चरिंग के टाइप्स पूछे या मीनिंग पूछा? मीनिंग। मैंने ये नहीं कहा कैसे होती है जी।
ओके, मतलब कोई स्ट्रक्चर चीज है पहले से, उसको दोबारा से कोई नया स्ट्रक्चर देना तो उसको हम रीस्ट्रक्चरिंग बोल सकते हैं। चलो जी, कैपिटल स्ट्रक्चर में कोई चेंज लेकर आना, जैसे इक्विटी। ओके ओके, हाँ जी, कुछ कहना चाह रहे हैं? रीऑर्गेनाइज करना, किसको? बिजनेस को रीऑर्गेनाइज करना। चलो और कोई विचार जी? मतलब एक बच्चे ने बोला कि सर रीअरेंजमेंट करना अपने बिजनेस को उसकी अच्छी ग्रोथ के लिए, उसकी अच्छी एफिशिएंसी के लिए। चलो मतलब जितना मेरे पास आपके आंसर आ रहे हैं ना, उससे एक पॉइंट तो निकल के आ रहा है कि सर कोई कह रहा है रीअरेंजमेंट कर सकते हैं, किसी ने बोला कि पहले एक स्ट्रक्चर है उसको हम चेंज कर सकते हैं, किसी ने बोला कैपिटल में चेंज कर सकते हैं। अब एक बात मेरे को सोच के बताओ, पहले ये मुझे बताओ, क्या रीस्ट्रक्चरिंग जो कॉन्सेप्ट है क्या वो सिर्फ कंपनी के लिए है? मतलब क्या एक इंडिविजुअल के बिजनेस में भी रीस्ट्रक्चरिंग हो सकती है, नहीं हो सकती? बिल्कुल हो सकती है। रीस्ट्रक्चरिंग मींस क्या? रीस्ट्रक्चरिंग मींस एक चेंज लाना। किसमें चेंज लाना? किसी ऑर्गेनाइजेशन के स्ट्रक्चर में, किसी ऑर्गेनाइजेशन के ऑपरेशन में, या किसी ऑर्गेनाइजेशन के ओनरशिप में। मतलब जब भी किसी ऑर्गेनाइजेशन का स्ट्रक्चर चेंज होगा, ऑपरेशन चेंज होगा या ओनरशिप चेंज होगी ना, इट मींस वो रीस्ट्रक्चरिंग है। और रीस्ट्रक्चरिंग सिर्फ कंपनी की नहीं होती। यार एक बात मेरे को बताओ, सिंपल एग्जांपल देता हूं। आप सुबह सुबह उठते हो, जब सुबह उठते हो हम सब जानते हैं हम सुबह कैसे होते हैं। देखा अपने आ, हम कई बार अपने आप को भी देख नहीं पाते। नहीं ऐसा नहीं, मैं मतलब दिल में मत लेना, उठते हैं बाल इधर, मतलब कुछ भी जो हमारे हालात होते हैं, उसके बाद आप क्या करते हो? ब्रश करते हो, फिर आप मुंह हाथ धोते हो, फ्रेश होते हो, फिर कपड़े डालते हो, फिर थोड़ा सा अपना मतलब, अ, अपना, अ, समझ जाओ क्या करते हो, सजावट सजावट का सामान हो गया, बिंदी, लिपस्टिक, मैनीक्योर, पेडिक्योर, मतलब वो एक बातें हो गई, फिर अपना कंगा वंगा करते हो। तो एक बात बताओ, ये अपने आप की अपीयरेंस को बढ़ाने के लिए आप अपने आप में चेंज लेके आ रहे हो, दैट इज रीस्ट्रक्चरिंग। तो पहली बात तो ना इस वर्ड को अपनी लाइफ से जोड़ो। रीस्ट्रक्चरिंग क्या है? एक चेंज है। किसमें चेंज है? स्ट्रक्चर में, ऑपरेशन में, ओनरशिप में। अगर कोई भी एक स्ट्रक्चर है उसमें चेंज आ गया, रीस्ट्रक्चरिंग हो गई। अब चेंज कैसे आ सकता है? अब आपने बोला मर्जर अमलगमेशन, वो बात की बात नहीं, वो तो चेंज लाना कैसे है वो तो बात की बात है। चेंज आ रहा है, दैट इज रीस्ट्रक्चरिंग। एक इंडिविजुअल, मान लो मैं हूं, मैंने सुबह सुबह अपने बाल अच्छे किए, मैंने कपड़े डाले, ये मैं अपने आप में रीस्ट्रक्चरिंग कर रहा हूं। एक पार्टनरशिप फर्म है, उसमें नया पार्टनर आ गया, तो क्या ये रीस्ट्रक्चरिंग नहीं हो गई? एक पार्टनरशिप फर्म से पार्टनर चला गया, क्या ये रीस्ट्रक्चरिंग नहीं हो गई? यस हो गई। तो पहली बात तो ये समझो रीस्ट्रक्चरिंग मींस क्या? कॉर्पोरेट रीस्ट्रक्चरिंग तो बहुत बात का मैटर है।
पहले वर्ड को संधि विच्छेद करो। याद है बचपन में करते संधि विच्छेद? याद करो जब हमने टैक्स पढ़ा होगा, जीएसटी की फुल फॉर्म क्या है, पहले तो टाइम उस पर लगाएंगे ना। आपको मैंने वहां पर भी कहा था, अगर आपको याद आ रहा हो, मेरा पढ़ाने का तरीका सर सेम रहेगा, चाहे सब्जेक्ट चेंज हो जाएंगे, पैटर्न सेम रहेगा। जीएसटी की फुल फॉर्म मैंने वहां पर भी कहा था, पूरा सिलेबस खत्म हो जाता है, कई बच्चे अभी भी गुड्स एंड सर्विस टैक्स ही बोलते रहते हैं। पेपर खत्म हो गया, सीआर खत्म हो गया, अब बच्चे के दिमाग में क्या बैठ गया, रीस्ट्रक्चरिंग होती ही सिर्फ कंपनी की है। ऐसा किसने लिख दिया भाई? पहले यह तो समझ में है कि रीस्ट्रक्चरिंग का मतलब क्या है। रीस्ट्रक्चरिंग का मतलब है एक प्रोसेस। किस चीज का प्रोसेस? जो एक चेंज लाता है। किसमें चेंज लाता है? स्ट्रक्चर में, ऑपरेशन में और ओनरशिप में। किसके? किसी के भी, चाहे कोई चैरिटेबल ट्रस्ट है, कोई हॉस्पिटल है, कोई एजुकेशन इंस्टीट्यूट है। आपको मैं थोड़ा एग्जांपल देता हूं। कोविड हुआ, कोविड में आप सब जानते हो, कोविड से पहले फेस टू फेस बहुत चलता था, बहुत ज्यादा फेस टू फेस चलता था। ये आज अब जितने बच्चे बैठे हैं, ये बच्चे ऐसे नहीं होते थे, मतलब एक क्लास के अंदर चार चार सौ बच्चा भी बैठा हुआ है। बट कोविड के आने के बाद अब मेजरली बच्चा क्या होता है, यहाँ पे लाइव क्लास ले लेता है, लाइव क्लास लेता है, रिकॉर्डेड क्लास लेता है, गूगल ड्राइव लेता है, बच्चा उतना ही है, बट वो क्या कर गया, वो लाइव बैठ गया। लेट्स टेक एन एग्जांपल, मान लो कोविड से पहले ना, मान लो फेस टू फेस क्लास चलती थी, फेस टू फेस क्लास चलती थी, मैंने जिद पकड़ ली, मैं कहा मेरे को फेस टू फेस के अंदर मजा आता है, मैं तो फेस टू फेस ही पढ़ाऊंगा, मैं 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 फेस टू फेस पढ़ाऊंगा, मैं यूट्यूब पे क्लास नहीं डाल रहा, जबकि मेरा यूट्यूब कोविड से पहले स्टार्ट हो चुका था, मेरा यूट्यूब बहुत पहले का है, बट मैं एक एग्जाम्पल ले रहा हूं। बट किसी ने मुझे कहा, मेरी वाइफ ने मुझे कहा, यार विवेक क्या कर रहे हो आप, तुम्हारा बिजनेस ही ठप हो जाएगा यार, फेस टू फेस में पांच बच्चे आ रहे हैं, कोविड में कोई नहीं आ रहा, तुम क्या जिद पकड़ के बैठे हो कि तुम फेस टू फेस ही पढ़ाओगे? भाई बिजनेस को रीऑर्गेनाइज कर, सोच बढ़ाना कैसे है, क्या मेरी बात समझ पा रहे हो? मतलब उन्होंने मुझे कहा कि तू अगर ऐसे बैठा रहेगा ना कि तू रिजिड, कई लोग बहुत रिजिड होते हैं, हमारे पेरेंट्स बहुत रिजिड हैं, वो अडोप्ट नहीं करना चाह रहे। अब बताओ, सबको पता है आने वाला फ्यूचर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का है, सबको पता है एक बहुत बड़े लेवल पे एक ऐप तैयार हो चुकी है, चैट जीपीटी। मुझे नहीं पता आपने यूज किया नहीं की। सर आपके, आपका दिमाग मैं कह रहा हूं खराब हो जाएगा उसको यूज करने के बाद। आप कहोगे भाई क्या ऐप है ये, आपके हर क्वेश्चन का आंसर उसके पास है। मेरी वाइफ उसमें काम कर रही है आजकल, वो भाई साहब डेली पगलाई पड़ी है, जैसे मैं घर जाता हूं वो एक नई चीज बताती है मेरे को, कह रही विवेक मेरे को समझ ही नहीं आ रहा लोग कहां सोच रहे हैं और कितनी आगे दुनिया बढ़ चुकी है, और ये आने वाले पांच साल के बाद ये बहुत बड़े लेवल पे काम होने वाला है। अब जो इसको अडोप्ट नहीं करेगा हार जाएगा ना। नहीं नहीं मैं तो, मैं तो लोगों से ही चीजें चेक कराऊंगा, मैं तो स्टाफ रखूंगा। अरे भाई ऑनलाइन काम हो रहा है, अडोप्ट करो उसको। मेरे फादर कहते मैं दुकान पे कस्टमर आएंगे सामान बेचूंगा, ऑनलाइन सामान नहीं बेचूंगा। मत बेचो, बंद हो जाएगा बिजनेस।
अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, मिंत्रा किस लेवल पे आगे बढ़ गए, स्विगी, जोमैटो किस लेवल पे आगे बढ़ गए, ब्लिंकिट कहां पहुंच गया, आप समझ पा रहे हो? तो अब उसने मुझे कहा कि विवेक बर्बाद हो जाएगा, तुझे कुछ अपने बिजनेस को रीऑर्गेनाइज करना है। मैंने कहा मैं ऑनलाइन में एंट्री ले रहा हूं। अब ये मेरा ऑनलाइन में आना, मैं कंपनी नहीं हूं, आंसर देना मुझे, फेस टू फेस से ऑनलाइन में एंट्री लेना फॉर बिजनेस एक्सपेंशन, क्या ये भी रीस्ट्रक्चरिंग है या नहीं है? तो ये भी रीस्ट्रक्चरिंग है। तो पहले हम ये समझें कि रीस्ट्रक्चरिंग का मतलब क्या है। कॉर्पोरेट तो बाद में बात लगाएंगे, क्योंकि सर मैं आपको बिलीव मी, मैंने बच्चों को पढ़ते हुए देखा है, आज तक मैंने टैक्स पढ़ाया है, क्योंकि मेरे पास, मैंने कहा ना, अगर आपको पता है, मैंने क्लास के अंदर कई बार बोला मैंने क्यों दूसरे पेपर नहीं लिए, क्योंकि आपको मैंने हमेशा एक बात बोली है, मैं टाइम एक को ही दे सकता हूं। एडवांस टैक्स का टाइम फ्री हुआ, टाइम मुझे फ्री हुआ, मुझे पता कि मैं इसमें टाइम लगा सकता हूं, क्योंकि सिंपल से पता है, ये दुनिया मैंने बहुत देखी है सर, ऑफिस के अंदर सीए ऐसे ही थोड़ा बन गए, आर्टिकलशिप भी की है, काम भी किया है, डेली हम और न्यूज पढ़ते हैं, सब कुछ देखते हैं। अब मुझे पता है कि हाँ अब वो टाइम आ चुका है, मैं इसमें टाइम लगा सकता हूं। तो पहले जब तक बेस क्लियर नहीं होगा, बच्चे का सीआर खत्म हो जाता है, उससे पूछो रीस्ट्रक्चरिंग का मतलब क्या है। रीस्ट्रक्चरिंग एक कंपनी अपने बिजनेस को रीऑर्गेनाइज कर रही है। अरे भाई कंपनी वर्ड क्यों जोड़ रहा है साथ में? मैं पूछ रहा हूं रीस्ट्रक्चरिंग क्या है? क्या रीस्ट्रक्चरिंग अदर देन कंपनी भी हो सकती है? बिल्कुल हो सकती है। आप डेली रीस्ट्रक्चरिंग करते हो, आप डेली कपड़े डाल के सुबह जैसे थे उसके बाद आप कैसे होते तैयार होने के बाद, तो क्या ये रीस्ट्रक्चरिंग नहीं हो रही? आपने एक पार्टनरशिप फर्म की बात करो, आंसर देना सिंपल। देखो पहले बेस क्लियर करना बहुत जरूरी है, मैं बाद में आऊंगा सीआर पे और एक एक टॉपिक बहुत बढ़िया तरीके से आपको समझा दूंगा। इतना मुझे बताओ, एक पार्टनरशिप फर्म है, उस पार्टनरशिप फर्म में तीन पार्टनर हैं, एक नया पार्टनर एडमिशन ले रहा है, क्या ये रीस्ट्रक्चरिंग है या नहीं है? एक पार्टनर की डेथ हो गई, क्या ये रीस्ट्रक्चरिंग है? अच्छा, उसमें से मान लो दो पार्टनर रिटायर हो रहे हैं, क्या रीस्ट्रक्चरिंग है? प्रॉफिट शेयरिंग रेशो चेंज हो रही है, क्या रीस्ट्रक्चरिंग है? मैं फेस टू फेस से ऑनलाइन क्लास में आ गया, पहले मैं ऑनलाइन में नहीं था, क्या रीस्ट्रक्चरिंग है? मैंने टैक्स के साथ में सीआर पढ़ाना स्टार्ट कर दिया, क्या ये रीस्ट्रक्चरिंग है? यस, ये भी रीस्ट्रक्चरिंग है। तो रीस्ट्रक्चरिंग का मतलब क्या है, एक बार ध्यान से पढ़ना, बहुत ध्यान से पढ़ना। Restructuring is the process of making significant changes to the structure, operation और ओनरशिप। मैंने कहीं नहीं लिखा इन कंपनी, मैंने भी मतलब समझाया सिर्फ रीस्ट्रक्चरिंग का। कॉर्पोरेट तो बहुत बात की बात है सर, जोड़ेंगे बाद में आराम से, हमारे सिलेबस में सीआर है, मुझे भी पता है, बट सीआर से पहले यह समझें कि जो आर है उसका मतलब क्या है। तो गवर्नमेंट ये बात कह रही है रीस्ट्रक्चरिंग मींस कि अगर स्ट्रक्चर में चेंज आ रहा है, ऑपरेशन में चेंज आ रहा है, ओनरशिप में चेंज आ रहा है। स्ट्रक्चर में चेंज आने का मतलब क्या है? स्ट्रक्चर में चेंज आने का मतलब यह है, जैसे मान लो एग्जांपल देता हूं, सीआर मैंने पढ़ाना स्टार्ट किया। अभी धीरे धीरे बच्चे आएंगे, बच्चों को पता लगेगा गाबा सर कैसा पढ़ाते हैं, वही सेम फील आ रही है उनको, तो मजा आएगा उनको, क्योंकि स्टार्टिंग में थोड़ा सा होता ही है। तो मैंने कहा यार बच्चे आ रहे हैं बहुत, सीआर के अंदर नाम हो गया अच्छा खासा, और बच्चों को बेस्ट दे रहे हैं। मैंने कहा ऐसा करता हूँ, ड्राफ्टिंग पढ़ा लेता हूँ, ड्राफ्टिंग, गवर्नेंस, ये जो फंडिंग, जो भी आपका पेपर, फाइनेंस, वो मैंने कहा चल भाई पेपर ले लेता हूँ। ये एक बात मेरे को सोच के बताना, अब पांच पेपर मैं लेने लग गया, एग्जीक्यूटिव के अंदर पढ़ा रहा हूं। आप मुझे बता दो क्या ये पांचों मेरे कोर हैं? मैं आपसे पूछता हूं क्या ये पांचों मेरे कोर हैं? क्या कोर अनगिनत बन सकते हैं या कोर एक या दो होगा? एक या दो। सर रिलायंस कंपनी चाहे हजारों डाइवर्सिफिकेशन कर ले, बट उसका कोर एक या दो ही रहेगा। अरे डोमिनोज सौ चीजें बेचता होगा, तुम वहां पे पिज्जा खाने के लिए ही जाते हो, नाम पिज्जा का ही चल रहा है उसका, कोर तो एक ही है साहब, बाकी तो वो क्यों लोग आ रहे हैं बेच दो। पिज्जा खाने आ रहा है भैया कोल्ड ड्रिंक, कोल्ड ड्रिंक मिल जाएगी क्या भैया? कोल्ड, अरे मेरे को लगा कोल्ड ड्रिंक मांग रहा है यार कस्टमर, और तूने कोल्ड ड्रिंक नहीं रखी हुई, रख कोल्ड ड्रिंक। अच्छा फिर अगली बार कस्टमर आया, अब भैया बर्गर, बर्गर भी दे भैया, वो सैंडविच मिल जाएगा। मैंने कहा यार सैंडविच मांग रहा है, रख सैंडविच। मैंने भाई साहब सौ आइटम जोड़ ली, कस्टमर तो लेके जा रहा है, बट वो किस नाम से आ रहा है आज भी, क्योंकि मेरा कोर क्या है, पिज्जा। अब एक बात बताओ, मैंने बहुत सारा काम किया, उसमें अब बाइफर्केशन की बात हो रही है। अब मैं नॉन कोर को हटाना चाह रहा हूं, अब जैसे ही मैं नॉन कोर को हटा रहा हूं तो क्या ये स्ट्रक्चर में चेंज हो रहा है, नहीं हो रहा? इसको बोलते हैं स्ट्रक्चरल चेंज। स्ट्रक्चर चेंज का मतलब, जैसे आपने बोला एक कंपनी मर्ज हो गई, स्ट्रक्चर ही चेंज हो गया, डीमर्जर स्ट्रक्चर ही चेंज हो गया, इसमें स्ट्रक्चरल चेंज होते हैं। ऑपरेशन चेंज का मतलब क्या होता है? ऑपरेशन चेंज का मतलब होता है, देखो मैंने क्या लिखा है, making major adjustment to how a business does its day to day activity और वर्क। जो तुम डे टू डे एक्टिविटी कर रहे हो उसमें तुमने कोई चेंज लेकर आए। अब डे टू डे एक्टिविटी क्या है, आप सबको पता है जी ट्वेंटी की मीटिंग है, जीना हराम हुआ पड़ा है। आज सुबह अरुण सर लेट हो गए, तो सर ने मुझे कहा कि भाई बड़े जाम लगा हुआ था जी ट्वेंटी के चक्कर में, और मैं कह रहा हूँ दिल्ली इतनी सुधार दी, सही मैं भगवान से प्रार्थना करता हूँ हर साल जी ट्वेंटी हो। आपको नहीं लग रहा कि हर साल जी ट्वेंटी होगी दिल्ली नंबर वन बन सकती है? भाई साहब आपको नहीं पता ना तो पता लगाना है, जाके देखो प्रगति मैदान, जाके देखो इंडिया गेट। यार मैं कह रहा हूं वो दिल्ली है ही नहीं, कहां लक्ष्मी नगर। अगर तुम लक्ष्मी नगर को ध्यान से देखो ये अलग कंट्री लगता है, कितना क्राउड, कितने लोग पैर के ऊपर। अभी तो तुमने देखा दिन में है ना, शाम को आके देखना एक के ऊपर एक पैर चढ़े होते हैं। ये हालात यहां पे हैं। और अगर वही इस टाइम तुम जाओगे इंडिया गेट, मैं कल पटेल नगर क्लास के लिए जा रहा था, भाई साहब गमले रखे हुए हैं, गमले डिवाइडर पर गमले। मैंने कहा इतनी ग्रीनरी, हैं? मतलब भाई साहब ये क्या हो गया तुम्हें? तुम तो पेड़ काटने वाले थे, अब तुम पेड़ लगा रहे हो, क्यों? किसने आना है? ताऊ जी ने आना है, बाहर से बाइडन ने आएंगे, ताऊ जी आएंगे, बाइडन जी आएंगे, देखेंगे और फिर शायद इन्वेस्टमेंट कर दें। मतलब दिल्ली सुधारी जा रही है दिल्ली में रहने वालों के लिए नहीं, जो बाहर से आ रहे हैं उनके लिए। कितनी बड़ी बात है ये। अगर तुम्हें इतना ही है तो लगाओ ना गमले पूरे देश में। क्यों नहीं लग रहे पूरे देश में? क्यों नहीं तुमने? और दिल्ली के भी हर जगह में नहीं लग रहे। कहां लगे लक्ष्मी नगर में, कहां लगे शाहदरा में, कहां लगे? दिल्ली तो बहुत बड़ी है, तुमने कहां सारी सड़कें नहीं बना दी? सड़कें वहीं बन रही हैं जहां उन्होंने आना है, जहां उन्होंने घूमना है, ताकि उनको लगे ये है हमारा इंडिया। हर जगह गमले ही गमले हैं, हर जगह बहुत बढ़िया सड़कें हैं। अब एक बात मेरे को बताना, बहुत ध्यान सुनना, मैं अपने कॉन्सेप्ट के वापस आता हूं। अब जैसे मान लो ऑपरेशन में चेंज करना, तो मैं आपको बता था जी ट्वेंटी की मीटिंग है, बाहर सारे बोर्ड इन्होंने फाड़ दिए। आपने देखा बाहर बिल्कुल दीवारें प्लेन है, शायद आपको सुबह दिक्कत भी हुई होगी कि कहाँ क्लास है, क्योंकि बाहर कुछ नहीं लगा हुआ और बाहर पैम्फलेट बांटने वाला भी नहीं है। पैम्फलेट घेरते ही पांच सौ रुपए का चालान काट रहे हैं। पैम्फलेट घेरो, पांच सौ रुपए का चालान ले आओ। ऐसे इस टाइम खड़े हुए हैं। अब एक बात बताओ, मेरी वाइफ ने बोला कि बच्चों को पता नहीं लग रहा, बच्चों को पता नहीं लग रहा कि कहाँ पे आना है, कहाँ, कहीं बच्चे और इंस्टीट्यूट में जा रहे हैं, कहीं कुछ जा रहे हैं। तो मैंने कहा क्या करें? उसने बोला ऐसा करते हैं, स्टाफ को टी शर्ट डलवा देते हैं, टी शर्ट डलवाते हैं VG STUDY HUB की, और टी शर्ट डलवाते हैं और मार्केट में घूमते रहेंगे तो बच्चा उनको देख लेगा ये VG STUDY HUB स्टाफ का, इनसे पूछते हैं कि जाना कहाँ है। क्या जो मेरे डेली ऑपरेशन चल रहे हैं क्या उसमें कुछ चेंज आ रहा है, नहीं आ रहा? यस या नो? आवाज नहीं आ रही यार। तो जो ये चेंज आ रहा है, तो क्या ये भी एक तरह की रीस्ट्रक्चरिंग हो सकती है, नहीं हो सकती? ये भी हो सकती है। ये ऑपरेशन में चेंज है। ओनरशिप चेंज का मतलब क्या है? आप सब जानते हो, जब धीरूभाई अंबानी ने रिलायंस को बांटा, दो भागों में बांटा, मुकेश अंबानी को अलग दिया, अनिल अंबानी को अलग दिया, क्या ओनरशिप में चेंज आ गया, नहीं आ गया? ये भी क्या है? रीस्ट्रक्चरिंग है। एक कंपनी मर्ज हो रही है, अमलगामेट हो रही है, डीमर्जर हो रहा है, उसकी ओनरशिप में चेंज आ रहा है, नहीं आ रहा, तो ये भी क्या है? रीस्ट्रक्चरिंग है। और सुनो एग्जांपल, आकाश ने, आकाश किसने ले लिया? बायजूस ने। क्या ओनरशिप चेंज हो गई, नहीं होगी? ये भी क्या है? रीस्ट्रक्चरिंग है। तो आपके दिमाग में पहले ये सेट करो रीस्ट्रक्चरिंग क्या है। आप सारे बच्चे के साथ बोलेंगे, डेफिनेशन दोबारा से पढ़ो, क्या लिखा हुआ है? रीस्ट्रक्चरिंग इज द प्रोसेस। पहली बात क्या, ये क्या है? प्रोसेस। किसका? Of making significant changes in, किसमें? स्ट्रक्चर, ऑपरेशन और ownership of company of any organisation. ये बात ध्यान दो।
क्या ये बात क्लियर है? अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। अब आता है एक बच्चे ने डाउट, शायद मेरे ख्याल से आपने कुछ अमलगमेशन मर्जर का बोला था ना, अब वो भी बात की बात है, ये हम करते क्यों हैं? मैं आपसे दोबारा पूछता हूं, रीस्ट्रक्चरिंग क्यों जरूरी होती है बताओ? क्यों आप सुबह जैसे उठते हो वैसे नहीं आ रहे क्लास में? किसी अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करने के लिए, अडेप्ट करने के लिए। क्या अडेप्ट करने के लिए? मार्केट में जो चेंजेस आ रहे हैं उनको अडेप्ट करने के लिए। चलो और बताओ। हैं हैं ए, ए, एक एक करके, एक एक करके, ऐसे मेरे को सुनता है भगवान ने इतनी दिव्य शक्ति मेरे को नहीं दी, चार चार आवाजें मेरे को एक साथ सुने, एक एक करके। हाँ जी कुछ कह रहे हो? ग्रोथ करने के लिए रीस्ट्रक्चरिंग जरूरी होती है। चलो और बताओ जी। सस्टेन करने के लिए रीस्ट्रक्चरिंग जरूरी होती है, एफिशिएंसी बढ़ाने के लिए जरूरी होती है जी, डेवलपमेंट के लिए जरूरी होती है। अब एक बात मेरे को बताओ, आप मुझे एक बात बताओ, सुबह सुबह आप क्यों तैयार होते हो बताओ? बताओ, आप जैसे सुबह उठते हो वैसे क्यों नहीं आ रहे पूरा दिन, वैसे क्लास में क्यों नहीं आए बताओ? क्या दिक्कत थी जैसे सुबह उठे? ऐसे कैसे निक्कर के अंदर आते हैं, ऐसे क्लास में आएंगे तो अच्छा लगेगा कि मतलब वही जानना चाह रहा हूं, क्यों, क्यों तुम तैयार होते हो, क्यों तुम तैयार हो रहे हो? अच्छा दिखने के लिए, अपीयरेंस। और आप सब जानते हो जो दिखता है वो, यही रूल है आज का, जो दिखेगा वो बिकेगा। सिंपल सी बात है, जो नहीं दिख रहा वो पीछे हो रहा है सर। और एक बात मेरे को बताओ, रिलायंस कंपनी इंडिया की नंबर वन कंपनी होने के बावजूद भी क्या मार्केटिंग करती है नहीं करती? सर जियो क्या कोई जानता नहीं? सब जानते हैं, फिर भी इतनी मार्केटिंग करती है भाई साहब कि जियो को कोई भूले ना। अपीयरेंस बहुत जरूरी है, मार्केट के अंदर अपीयरेंस बहुत जरूरी है। तुम्हें लगता है तुम्हें कहीं शादी में जाना हो, तुम सारी भाई साहब मेरे को लगता है घर के सारे कपड़े खलेर देते हो, बीस सूट तुम्हारे सामने है, मम्मी क्या बोलते हैं, मम्मी कपड़े ही नहीं है, मम्मी कपड़े, कपड़े ही नहीं नजर आ रहे, मम्मी कपड़े कौन से डालूं? मम्मी कह रही बेटे बीस सूट है मेरे पास, तीन सूट है। मम्मी ये तो फिर अच्छे नहीं लग रहे ना, मतलब तुम्हें क्या दिखना है? तो ऐसे ही क्या कंपनी को भी अच्छा दिखना नहीं दिखना? क्यों? क्योंकि सर उन्होंने शेयर होल्डर से इन्वेस्टमेंट लेनी है, उनको प्रॉफिट दिखाने बहुत जरूरी है। तो रीस्ट्रक्चरिंग क्यों जरूरी है, अब गवर्नमेंट वही बताने जा रही है। देखो जी, these changes are often made to improve, ये क्या इंप्रूव करते हैं? The organisation performance. Performance में अब बताना, आप मुझे बताना, मैं फेस टू फेस से ऑनलाइन में एंटर हो गया, मैं फेस टू फेस से ऑनलाइन में एंटर हो गया, क्या सोच के बोलना, क्या परफॉर्मेंस में कहीं ना कहीं वृद्धि आएगी नहीं आएगी? परफॉर्मेंस इंक्रीज होगी नहीं होगी? यस होगी। अच्छा एक बात और बताऊं, रीस्ट्रक्चरिंग भी दो तरह की होती है, सुनना, हर हंसता हुआ चेहरा खुश नहीं होता। एक बहुत गहरी लाइन बोल दी मैंने शायरी के उसमें, हर हंसता हुआ चेहरा खुश नहीं होता, अंदर कुछ उसको उदास कर रहा है।
जो सबको हंसाते हैं अकेले में वो रोते हैं। ये बहुत दो लाइनें मैंने बहुत गहरी बोली है सर। जितने भी कॉमेडियन होते हैं ना, आप उनके पास बैठ जाओगे वो नॉर्मली उस टाइम शांत होते हैं, दुनिया को वो हंसा रहे होंगे। कपिल शर्मा दुनिया को हंसाता है सर, तीन साल डिप्रेशन में था, उसने अपने इंटरव्यू के अंदर खुद बोला मैं मर, मर, मैं मरने जा रहा था, सुसाइड करने जा रहा था, मेरे को बचाया लोगों ने, और पूरी दुनिया को वो हंसा रहा है। तो एक बात बताओ, आप बाहर से अच्छे दिख रहे हो, ये भी रिस्ट्रक्चरिंग है। एक होती है इंटरनल रिस्ट्रक्चरिंग। मैं बाहर से बहुत बढ़िया हूं, एकदम मस्त कपड़े भाई साहब, ये वो, आप कह रहे हो यार बनना है तो ऐसा बनना है यार, शाहरुख खान, ओ माय गॉड शाहरुख खान, और अंदर से अगर आप चेक करोगे ना वो खोखला है सर। उनको आदतें, एडिक्शन है सिगरेट की, वो तो डॉक्टर उनको डेली देख रहे हैं तो काम उनका चल रहा है, उनको आदतें डेली शराब पीने की। अब एक बात मेरे को बताओ, अगर अंदर से भी अपने आप को इंप्रूव करना है, क्या डाइट अच्छी करनी पड़ेगी नहीं करनी पड़ेगी? सेम कंपनी के अंदर भी होता है। रिस्ट्रक्चरिंग दो तरह की होती है, इंटरनल और एक्सटर्नल। इंटरनल मींस क्या? अंदर से इंप्रूव। कैसे? कंपनी के डेट कम करने हैं। कंपनी दिख बहुत बड़ी रही है, सत्यम कंपनी देख लो, सत्यम का स्कैम, यार क्या कंपनी थी वो, लोगों ने खूब पैसा इन्वेस्ट किया, अंदर से खोखली हो चुकी थी। शेल कंपनी जो होती है, शेल कंपनी होती क्या है? शेल कंपनी का मतलब क्या है? जिसका फेस बहुत अच्छा होता है, अंदर से खोखली होती है। तो कंपनी के डेट ही इतने होते हैं। अब उस कंपनी का डेट कैसे कम करना है? अगर ये मैं देखूं और उस कंपनी का डेट कम कर दूं, क्या ये भी रिस्ट्रक्चरिंग है या नहीं है? तो रिस्ट्रक्चरिंग कितनी तरह की होती है? दो। कौन कौन सी? इंटरनल और, ये बात ध्यान देना। तो उसके बाद एक और ही, these changes are often made to improve the organization performance, adapt to challenge और seize new opportunity. नई अपॉर्चुनिटीज को सीज करने के लिए, नए चैलेंज को अडेप्ट करने के लिए, परफॉर्मेंस को इंक्रीज करने के लिए ये हमें रिस्ट्रक्चरिंग करनी पड़ती है। आप अपने आप को चेंज नहीं करोगे क्या आप आगे बढ़ सकते हो? सोच के बताना मुझे। एक बच्चा, एक बच्चे को एमसीक्यूज की आदत है, बहुत ध्यान सुनना, आधे बच्चे एग्जीक्यूटिव में फेल होने का रीजन समझ लो मेरे से आज। मेरे को नहीं पता आपका एग्जीक्यूटिव कितने अटेम्प्ट के अंदर निकला है, बट आधे बच्चे फेल होने का रीजन जान चुके होंगे। मुझे लगता है आधे बच्चों के एग्जीक्यूटिव फेल होने का रीजन है सीएसईटी। बहुत बड़ा रीजन सीएसईटी है। उसमें कुछ है नहीं, दस दिन पहले पढ़ो, एग्जीक्यूटिव क्लियर, चने के झाड़ में बच्चा चल जाता है कि मैंने पता नहीं क्या तीर तोड़ दिया। फिर वो उसी मोमेंट में जीता है। उसको आदत लग गई गोले भरने की, पेपर उसने कभी लिखना सीखा नहीं है, राइटिंग प्रैक्टिस की नहीं, फेल पे फेल हो रहा है। सीएल में नंबर बच्चों के इस बार नौ नौ नंबर भी आए हैं। सीएल में तो इतना बुरा हाल है इस बार के रिजल्ट में। एग्जीक्यूटिव अगर आपका रिजल्ट इस बार आया होगा, आपने चेक किया होगा, सीएल में नंबर इन्होंने दिए ही नहीं इस बार।
नंबर बच्चों को राइटिंग प्रैक्टिस ही नहीं है, नौ नंबर, पांच नंबर, चार नंबर, नो डाउट इन्होंने मार्किंग टाइट की है, नो डाउट कुछ कमियां इंस्टीट्यूट के अंदर हैं, बट मैं कह रहा हूं कुछ तो हमारे अंदर भी हैं। अब एक बच्चा प्रोफेशनल भी उसी जज्बे से निकाल रहा है, कह रहा है बस अब आ गया हूं प्रोफेशनल में, आन दे कोई भी सामने, ना मैं राइटिंग प्रैक्टिस करूंगा ना कुछ करूंगा। आप अपने आप को चेंज नहीं करोगे, आप जो मार्केट में ट्रेंड चल रहा है उसको अडेप्ट नहीं करोगे, क्या पीछे रह जाओगे? नहीं रह जाओगे। तो रीस्ट्रक्चरिंग क्यों जरूरी है? नए चैलेंजेस को अडेप्ट करने के लिए, अपॉर्चुनिटीज को सीज करने के लिए और अपने आप को इंप्रूव करने के लिए रीस्ट्रक्चरिंग बहुत जरूरी होती है। यहां तक क्लियर है? तो अब यहां पे देखो, मेरा पूरी क्लास का क्वेश्चन आंसर देना मुझे। Can restructuring undertaken in any organisation? आवाज नहीं आ रही, यस या नो? और एक लाइव वाले बच्चे मेरे को बताओ यार, तुम भी तो आंसर मेरे को दे सकते हो। एक बार इनसे बात कर लूं, ये थोड़े से लाइव के अंदर बैठे हैं भाई साहब, हेलो ओए, आंसर सारे बच्चे यहाँ पे देंगे कि आपको मेरी बातें समझ में आ भी रही है नहीं आ रही? ठीक है जी। अब सारे बच्चे लाइव वाले और दोनों मिलकर एक साथ आंसर देंगे। क्या रीस्ट्रक्चरिंग किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में हो सकती है नहीं हो सकती? यस या नो? अब यस या नो बोलना। कंपनी में, फर्म में, ट्रस्ट में, पार्टनरशिप फर्म में, एलएलपी में, बिजनेस में, यस, कहीं भी हो सकती है। बट हमारे सिलेबस में क्या है? कॉर्पोरेट रीस्ट्रक्चरिंग। अब मैं उस पॉइंट पे आ रहा हूं। तो हमारे सिलेबस में सिर्फ कॉर्पोरेट की रीस्ट्रक्चरिंग है, हमारे सिलेबस में हर पर्सन की रीस्ट्रक्चरिंग नहीं है। चलो जी, अब देखो मैंने क्या लिखा है। Yes, restructuring can be undertaken in any entity other than company, और उसमें भी हो सकती है। While corporate restructuring is primarily applies to business and corporates, the concept of restructuring can be applied to various type of organization and entities. ठीक है, अब मैंने यहाँ पे कुछ एग्जांपल दिए हैं पार्टनरशिप में जो आपको मैंने बोल दिए, रेशो में चेंज आ गया, कोई पार्टनर आना जाना, ये सब कुछ बातें मैंने यहाँ पे लिखी हैं जी। जैसे एक बात मेरे को बताओ, अब मैंने कोई नया प्रोडक्ट लॉन्च कर दिया तो क्या ये रिस्ट्रक्चरिंग है या नहीं है? बिल्कुल है जी। मैंने पढ़ाने की नई अप्रोच चूज कर ली, फेस टू फेस से ऑनलाइन में आ गया, तो क्या ये रिस्ट्रक्चरिंग है या नहीं है? यस। अब ये एग्जाम्पल है, आप मुझे आंसर देना। सारे बच्चे, हेलो भाई साहब, लाइव वाले बच्चे, अब सारे बच्चे आंसर देंगे। टोटल मिला के ग्यारह एग्जाम्पल हैं, आप बताना क्या रिस्ट्रक्चरिंग है और क्या नहीं है। सबसे पहले एग्जाम्पल बहुत खतरनाक, ओए होए, VG STUDY HUB और अरुण सेतिया क्लासेस का मर्जर हुआ, पता है आपको? इतिहास भूलेगा नहीं उसको, ठीक है। नहीं मैं सही बता रहा हूं, पहले आपको पता है अरुण सर अलग थे और मैं अलग था, आपने शायद देखा होगा, ठीक है। तो फिर हम दोनों ने आपस में जॉइंट वेंचर, जॉइंट वेंचर कह लो या मर्जर कह लो, तो हम दोनों ने आपस में मर्जर किया, तो क्या इन दोनों का मर्जर रीस्ट्रक्चरिंग है या नहीं है? यस या नो? चलो यस। अगले का एचडीएफसी लिमिटेड और एचडीएफसी बैंक का मर्जर हुआ, क्या यह भी रीस्ट्रक्चरिंग है या नहीं है? यस। अच्छा, इन दोनों में फर्क पता क्या है? कईयों को पता ही नहीं होगा ना। एचडीएफसी लिमिटेड क्या है? ये हाउसिंग लोन की ब्रांच है।
ये डील करती है हाउसिंग लोन में, ये डील करती है हाउसिंग लोन में, और ये आपकी बैंकिंग में, ये दोनों मर्ज हो गई। अब हाउसिंग लोन एचडीएफसी और एचडीएफसी बैंक, ये दोनों अलग अलग थे, ये दोनों मर्ज हो गई। क्या ये भी रिस्ट्रक्चरिंग है या नहीं है? यस, आगे आंसर दो। एक पार्टनरशिप हमें नया पार्टनर आया, रिस्ट्रक्चरिंग है या नहीं है? यस। मैंने, हेलो, मैंने सीए वाले बच्चों को, सीएमए वाले बच्चों को ग्यारहवीं बारहवीं ये वेंचर नए स्टार्ट कर दिए, क्या ये भी रिस्ट्रक्चरिंग है या नहीं है? यस, बिल्कुल है। आगे आईसीएसआई आपका इंस्टीट्यूट एंटर कर रहा है ऑनलाइन लर्निंग में, पहले वो क्लासेस नहीं देता था, उसने बोला मैं भी अपने बच्चों को पढ़ाऊंगा, ये टीचर बहुत फीस चार्ज कर रहे हैं, मैं अपने बच्चों को पढ़ाऊंगा, फ्री में पढ़ाऊंगा, मैं एंटर कर रहा हूं ऑनलाइन क्लास में, क्या ये भी रिस्ट्रक्चरिंग है या नहीं है? यस, ये भी रिस्ट्रक्चरिंग है। अगला जी, रिलायंस इंडस्ट्री ने एक्वायर किया हेमलेस को। पहले तो हेमले क्या होता है पता है आपको? हेमले क्या है? क्या है? नहीं पता। अच्छा एक बात और सुनना, जो जिनको नहीं पता ना, घबराने की बात नहीं, ये सब नालायक ही है, ठीक है। अपने आप को नालायक ही, अच्छा मैं आपको बार बार नालायक बोलूंगा, मेरी वो आदत है, बुरा तो नहीं मानोगे? बुरा मान भी लोगे मेरा क्या मतलब, दिल पे लगना जरूरी है कि, और ये मत सोचना कि यार इसको ये पता है हेमले क्या होता है, मुझे नहीं पता, तो कोई बात नहीं भाई, उसने कभी सुना होगा, आपने नहीं सुना, आज आपको पता लग जाएगा, आज के बाद सुनोगे तो पता लग जाएगा। तो ना ये कभी अंडर एस्टिमेट मत करना अपने आपको, बस बता दूं, हर इंसान यहाँ सीखने के लिए आया है, फर्क आप और मुझ में इतना है, आपको थोड़ा कम पता है, मुझे ज्यादा पता है, पूरा किसी को नहीं पता, पूरा किसी को नहीं पता। आज अगर मेरे से पूछ लो सर सारी कंपनियों के नाम बताओ जो मर्जर हुआ है, भाई नहीं पता आपको, नहीं पता, आप सीआर पढ़ाओगे हैं, ये क्या बात हुई, किसी को नहीं पता। इंडिया कब बना, अब तक कितनी कंपनियों के मर्जर हुए, किसी को पता है? नहीं। तो भाई सिंपल से बताओ, डेली बेस पे न्यूज जो आती है आप सुनते हो, आपको पता लग जाती है। तो कभी ये मत सोचना कि मुझे नॉलेज नहीं है, किसी को कम है किसी को ज्यादा है, फर्क सिर्फ इतना सा है, बट क्लास के बाद सबको बराबर हो जाएगी। अब ये हेमले कंपनी कौन सी है आपको पता है? टॉयज, खिलौने बनाती है। मुझे भी नहीं पता था, मैं बता रहा हूं, मुझे भी नहीं पता था, मुझे पता लगा मेरी डॉटर होने के बाद। मेरी अभी डॉटर हुई ग्यारह महीने की है, तो ग्यारह महीने की उसका नाम मैंने रखा निर्वी। क्या रखा मैंने? मेरी वाइफ का नाम है निकिता, मेरा नाम है विवेक। पहले दो वर्ड मैंने यहां से चुरा लिए, दो वर्ड मैंने यहां से चुरा लिए और बीच में आ गया आर, तो क्या बन गया? निर्वी। तो दो वर्ड उसके, दो वर्ड मेरे, बट इसका मीनिंग बहुत अच्छा होता है, इसका मीनिंग होता है ब्लेसिंग्स। और मैं अपनी डॉटर को आशीर्वादी मानता हूं, क्योंकि मुझे पता है कि मतलब कहते हैं ना कि चलो छोड़ो उसको, मतलब कई बार उम्मीदें नहीं होती, उम्मीद से भगवान ज्यादा दे देता है, तो वो ये चीज है। तो मतलब ये लगा लो बहुत बड़ी ब्लेसिंग है। तो कुदरती जो नाम हमने ऐसे उठाया उसका मीनिंग इतना बढ़िया निकल गया ब्लेसिंग्स, और है वो ब्लेसिंग ही भाई, सिंपल सी बात है, बहुत बड़ा आशीर्वाद है भगवान का। अब एक बात मेरे को बताओ, तो अब आजकल क्या होता है, मेरे को शाम को देखती है, तो ना लड़कियां थोड़ा पापा की ज़्यादा प्रिय होती हैं, ऐसा कुछ होता है। आपके साथ भी ऐसा होता होगा, पापा से बहुत प्यार करती है, मम्मी से भी करती हैं, बट पापा से ज़्यादा लगाव होता है। ग्यारह महीने की है, जैसे मैं घर जाता हूँ ना, पापा बोले इस तरह से वो बोलती है ना पापा, आप जितनी मर्जी टेंशन में हो, टेंशन जीरो बटा जीरो। उसको देख के लगता है लाइफ कितनी अच्छी है यार, हम इतनी टेंशन क्यों ले रहे हैं। वो इतनी प्यार से बुलाती है, जैसे एक टेडी बियर बोलता है ना, वो मतलब चाबी भर रखी होती है, पापा पापा बाहर लेके, मतलब बोलना क्या चाह रही है कि बाहर लेके जाओगे, चलो बाहर लेके जाते हैं। तो अभी हम गए, मैं रहता हूँ इंदिरापुरम में गाजियाबाद में, तो वहाँ पे ना एक मॉल है, नाम सुना होगा आपने, शिप्रा मॉल। नहीं पता तो मैं बता रहा हूँ, शिप्रा मॉल है एक। शिप्रा मॉल में ना, तो मेरी वाइफ ने बोला इसके लिए खिलौने ले लेते हैं, अच्छे खिलौने नहीं है घर में, ये खेलती रहती है, छोटी छोटी बॉल से खेलती रहती है। तो मैंने कहा कोई बात नहीं, देख लेते हैं। तो वहाँ पे दो तीन रेस्ट कहती हेमलेस चलते हैं। मैंने कहा हेमलेस, मैंने कहा ये क्या होता है, क्यों नहीं पता, नहीं पता ना, सिंपल सी बात है, मुझे भी फर्स्ट टाइम पता लगा, आज से कुछ महीने पहले की बात है। मैं कहा हेमलेस, कह रही एक ब्रांड है टॉयज का। तो मैंने कहा अच्छा, मैं कहा चलो भाई चल पड़ते हैं। हम गए हेमलेस, भाई सब टॉयज एक से एक, वहां टॉयज पड़े। मैंने रेट देखा, मैंने पैर ही रोके, फिर मैंने कहा चल बाहर यहां से तू, भाई साहब दस दस हजार के खिलौने। मैंने कहा ये दस हजार रुपए के खिलौने तो गर्दन तोड़ देगी उसकी दो मिनट में, इसको क्या पता दस हजार रुपए क्या। मैंने कहा भाई इसको पच्चीस पच्चीस वाले दिलवा। भाई यार एक बात बताओ, दस, मैं बिलीव में अगर आपने कभी देखा उसके शुरू में पांच हजार, छह हजार, दस हजार, पंद्रह हजार रुपए के खिलौने हैं सर उसके, इतना महंगा ब्रांड है, हमारा ब्रांड ही नहीं है वो, हम अमीरों का ब्रांड होगा भैया, हम दस हजार में खिलौने नहीं दे सकते, हमारा बच्चा दिन में दस खिलौने तोड़ता है, हम तो इंसॉल्वेंट हो जाएंगे, आईबीसी पढ़ना पड़ेगा उसको। सिंपल सी बात है ना, मेरे को लोन लेने पड़ेंगे, मैं चुका नहीं पाऊंगा, इंसॉल्वेंसी का लोन लग जाएगा मेरे ऊपर। तो तो मैंने कहा भैया ये नहीं करिए, क्या मतलब हो गया, आप अपनी बेटी के लिए इतना नहीं कर सकते, एक ही तो लड़की है, ये है वो है। मैंने कहा देखिए इमोशनल मत कर, बात यह है कि इतना महंगा खिलौना करेगी क्या, उसको नहीं पता ना। सर अभी तीन चश्मे तोड़ दिए उसने। अब ये मान लो मैंने स्पेक्स बनवाया, मान लो लेंस कार्ट से बनवाया, पैंतालीस सौ रुपए का है, जैसे गोदी में आती है ना ये खींच देती है वो, भाई उसको नहीं पता वो तो खींच के तोड़ देगी। अब पैंतालीस सौ रुपए तो गए ना। तो अब ऐसे करते करते तीन चश्मे तोड़ दिए, तीन अभी नए बनवाए दस बारह हजार रुपए के। अब उसको नहीं पता बेचारी को, वो तो अपना काम कर रहे हैं, उसको लग रहा है सब कुछ खेलने की चीजें हैं, कुछ भी नीचे मिलता है उसको मुंह में डाल लेती है, बहुत ध्यान में रखना पड़ता है। तो हेमलेस एक ब्रांड है टॉयज का, जो मुझे पता लगा बहुत महंगा ब्रांड है, इसको एक्वायर किया अभी रिलायंस ने। अब ये रिलायंस के अंडर आता है। आज का, आज कभी भी आज के बाद अगर हेमलेस को देखो तो दिमाग में किसकी पिक्चर आएगी, रिलायंस, क्योंकि नहीं पता ना, आज पता लग गया। तो रिलायंस ने एक्वायर किया हेमलेस को। अब मुझे अपना बता देना, क्या ये भी रीस्ट्रक्चरिंग है या नहीं है? यस या नो? यस, ये भी है। आगे देखते हैं, Reliance make separate company Jio financial service. अभी अभी कुछ दिन पहले रिलायंस ने अपने आप को डीमर्ज किया।
रिलायंस ने अपने आप को डीमर्ज किया और एक नई सेपरेट एंटिटी बना दी जियो फाइनेंशियल सर्विस, जिसका शेयर आज बहुत बढ़िया चल रहा है। किस किस ने नाम सुना जियो फाइनेंशियल सर्विस? नहीं सुना, मैं दोबारा बोल रहा हूं, घबराने की बात नहीं है, अगर सुना तो बहुत अच्छी बात है। ये रिलायंस का डीमर्जर है। क्या चीज? वो भी, वो भी इसके अंदर आएगा बिल्कुल, बट वो एक अलग चीज है। मैं अभी किसकी बात कर रहा हूं? जियो फाइनेंशियल सर्विस जो उन्होंने अलग कंपनी बनाई है। अब एक बात मेरे को बताना, मेरा पूरी क्लास का क्वेश्चन है, रिलायंस इंडस्ट्री टेलीकम्युनिकेशन के बिजनेस में थी, क्या जियो इसके अंडर आता था? अब उसने कहा कि मैं जियो में ध्यान नहीं दे पा रहा और जियो बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है। सर जियो सिनेमा आईपीएल करवाया भी उसने, मैं कह रहा हूं भाई साहब क्या दिमाग है मोटा भाई का। मतलब उसको हम, हम मुंबई के अंदर बड़े भाई को क्या बोलते हैं, आप सुना भाषा एक मोटा भाई मोटा भाई मोटा भाई बोलते हैं जी, गुजराती, सॉरी गुजराती के अंदर मोटा भाई बोलते हैं। मतलब क्या दिमाग है यार उनका। स्पॉन्सर किया आईपीएल को टाटा ने, गुजराती माइंड देखना, स्पॉन्सर किसने किया? टाटा ने। जियो करना चाहता था, जियो ने बीट मारी थी, जियो ने बीट लगाई थी आईपीएल को, बीसीआई को, बीसीआई को हायर बीट दे दी टाटा ने, टाटा चला गया। इसने कहा ऐसी की तैसी, इसने क्या कर दिया, अपने जियो सिनेमा में फ्री दिखा दिया आईपीएल। अब अगर आईपीएल देखना है जियो की ऐप डाउनलोड करनी पड़ेगी, और कहीं आईपीएल आ ही नहीं रहा। क्या जियो के सब्सक्राइबर बेस बढ़ गया? नहीं बढ़ गया, अनगिनत हो गया सर। मैं कह रहा हूं भाई साहब जियो पे इतने मिलियन लोग लाइव देख रहे थे आईपीएल, सबको जियो पता लग गया। अब इसने क्या बोला, मत करा स्पॉन्सर, उस्ताद तो मैं भी तुम्हारा हूं, मैं फ्री दिखाऊंगा, मैंने पैसे दिए मैच दिखाने के, मैं फ्री दिखाऊंगा। जियो सिम बांटे फ्री में ना, मुंह में खून लगा दिया, अब रिचार्ज लोग करवा रहे हैं। ये स्ट्रेटजी है मार्केट चलाने की। तो अब रिलायंस ने जियो फाइनेंशियल सर्विस अलग कर दी, अब ये कंपनी अलग हो गई है और उसका शेयर मार्केट के अंदर मिल रहा है। जिसके पास रिलायंस थे उसको वन इस टू वन इसके शेयर मिले हैं। मेरे पास 57 शेयर रिलायंस के थे, मुझे 57 जियो फाइनेंशियल सर्विस के मिले। अब बताना ये चीज क्या रीस्ट्रक्चरिंग में कवर होगी या नहीं होगी? यस या नो? यस, ये भी कवर हो जाएगी। आगे बताओ जी, अब बहुत ध्यान से, अब आप गलतियां करोगे, अब गलती करोगे, मैं पहले बता रहा हूं। वीजी सर, मान लो मैं marketing on pamphlet, social media etcetera, मैं अपनी क्लासेस की मार्केटिंग कर रहा हूं पैम्फलेट में, अपनी क्लासेस की मार्केटिंग कर रहा हूं ऑनलाइन, क्या ये रिस्ट्रक्चरिंग है या नहीं है? आंसर इज नो। मैंने इसलिए एग्जांपल बीच में डाले हैं ताकि तुम्हारा दिमाग चले। एक बात बताना, मार्केटिंग करना मेरा day to day normal business है या नहीं है? तो क्या मार्केटिंग करने से कोई स्ट्रक्चर चेंज हो गया? क्या ऑपरेशन चेंज हो रहा है? क्या ओनरशिप चेंज हो रही है? जब तीनों में किसी में चेंज नहीं आ रहा तो रिस्ट्रक्चरिंग कैसे है? तो हर एक चीज रिस्ट्रक्चरिंग नहीं होती। बच्चा कह रहे नहीं सर बिजनेस तो एक्सपेंड हो रहा है, एक्सपेंशन ऐसे नहीं चेक करनी।
एक्सपेंशन का मतलब क्या है? आपने कुछ नया इंसर्ट किया, फेस टू फेस में ऑनलाइन में आया, ये एक्सपेंशन है, ये रिस्ट्रक्चरिंग है। मैं टैक्स पढ़ा रहा हूं, नॉर्मल मार्केटिंग कर रहा हूं, तो मेरी मार्केटिंग करना ये रिस्ट्रक्चरिंग नहीं है। उसके बाद बताओ जी, मान लो मेरी कंपनी वीजी लिमिटेड, स्टाफ को हायर करना, स्टाफ को निकालना, क्या ये रिस्ट्रक्चरिंग है? Answer is no. Reliance company dividend declare कर रही है, आंसर दो सोच के, रिलायंस कंपनी का डिविडेंड डिक्लेयर करना क्या रिस्ट्रक्चरिंग है? इसमें क्या चेंज हो रहा है? कंपनी के प्रॉफिट है, डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट करेगी, डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन क्या है? अपोर्शनमेंट ऑफ प्रॉफिट, ये कोई रिस्ट्रक्चरिंग नहीं है, तो यहां पे क्रॉस आएगा। एक कंपनी सीएसआर एक्टिविटी में कंट्रीब्यूट कर रही है, क्या ये रिस्ट्रक्चरिंग है? Answer is no. तो I think अब आपको ये कॉन्सेप्ट तो क्लियर हो गया कि रिस्ट्रक्चरिंग क्या है। एक सेकंड बस, यहां तक क्लियर तो हो गया कि रिस्ट्रक्चरिंग क्या है। एक बार लास्ट टाइम बोल दो, फिर मैं आपका डाउट लेता हूं। अब बताओ सारे बच्चे, रिस्ट्रक्चरिंग बताओ जी क्या है। सबसे पहले मेरे को बताओ रिस्ट्रक्चरिंग मींस क्या? एक प्रोसेस, एक प्रोसेस है जी, क्या करने का? चेंजेस लाने का। किसमें लाने का चेंज? स्ट्रक्चर, ऑपरेशन या ओनरशिप? अच्छा, किसमें? कंपनी में या किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में? क्या कंपनी में आ सकता है? क्या फर्म में हो सकती है? क्या बिजनेस में हो सकती है? क्या एलएलपी में हो सकती है? क्या किसी में हो सकती है? यह बात क्लियर है? और आपके सामने मैंने एग्जांपल दिए हैं रिस्ट्रक्चरिंग के भी और जो रिस्ट्रक्चरिंग में कवर नहीं है उसके भी। तो ये मत सोचना कि हर एक चीज रिस्ट्रक्चरिंग है। अब रिस्ट्रक्चरिंग क्या है वो तो समझ लिया, हमारे सिलेबस में क्या है? रिस्ट्रक्चरिंग या कॉर्पोरेट रिस्ट्रक्चरिंग। तो अगला मीनिंग मेरा वही है, मीनिंग ऑफ कॉर्पोरेट रिस्ट्रक्चरिंग। अब बताओ, नहीं, देखो मैं बताता हूं, डे टू डे ऑपरेशन का मतलब ये है, मैंने आज चाय पी, कल कॉफी पी ली, तो ये तो ऑपरेशन में चेंज आ गया, तो क्या ये, ये भी रिस्ट्रक्चरिंग है? ऑपरेशन चेंज मींस क्या है? ऑपरेशन चेंज का मतलब है जो मैं ऑपरेशन कर रहा हूं उससे मैं अलग चला गया। जैसे मेरा काम फेस टू फेस का है, बात समझना, मेरा काम किसका है? मैं ऑनलाइन में हूं नहीं, मैंने ऑनलाइन में एंट्री ले ली, क्या ये नया चेंज आ गया? नहीं आ गया, ये चेंज है ना। आप एक बात बताओ, आप कोई बिजनेस स्टार्ट करते हो, क्या मार्केटिंग करते हो? नहीं करते। अब सुनना, आपके पॉइंट पे आ रहा हूं। आप मार्केटिंग करते हो पैम्फलेट से, ऑनलाइन मार्केटिंग नहीं की, आपने सोशल मीडिया के थ्रू मार्केटिंग करवाई, उससे बिजनेस बहुत एक्सपेंड हो गया, क्या ये चेंज आ गया? नहीं आ गया, ये रिस्ट्रक्चरिंग है।
मैं सिंपल सी बात कह रहा हूं सर, एडवर्टीजमेंट भी रिस्ट्रक्चरिंग बन सकती है अगर वो बिजनेस को क्या दे रही है, एक्सपेंशन दे रही है बहुत ज्यादा, तो वो रिस्ट्रक्चरिंग बन जाएगी। बट डेली मार्केटिंग जो आप नॉर्मली कर रहे हो वो रिस्ट्रक्चरिंग में कवर नहीं होती। यहां तक क्लियर है? चलो जी अब आ जाओ, थोड़ा सा पढ़ते हैं। सर हायरिंग वाला क्यों नो है जब पार्टनरशिप फर्म, अरे मेरे बच्चे, मेरे भिंडी, मेरे शिमला मिर्च कलर के बच्चे, बच्चा कह रहा है सर हायरिंग वाला क्यों नो है जब एक पार्टनरशिप फर्म में नया पार्टनर आता है, यार अब नया कोई पार्टनर जाता है तो वो तो आपने बोल दिया, ठीक है, और कंपनी में आ रहा है, कोई कंपनी में एम्प्लॉई जा रहा है, एक बात बताओ, एक नया पार्टनर आ रहा है, कैपिटल लेके आता है, गुडविल लेके आता है, तो स्ट्रक्चर चेंज नहीं होता क्या? एक पार्टनरशिप डीड नहीं बनती है साहब। एक एम्प्लॉई आ रहा है, वो क्या लेके आ रहा है? वो तो काम करने के लिए आ रहा है, तो वो तो मेरा डेली बिजनेस है, एम्प्लॉई को रखना और निकालना। तो अगर ये रिस्ट्रक्चरिंग हो गया तो बहुत बड़ी बात हो जाएगी। यहां तक क्लियर है जी? अब आ जाओ थोड़ा सा, अब पॉइंट पढ़ते हैं कॉर्पोरेट रिस्ट्रक्चरिंग का मतलब क्या है जी। अच्छा पहले थोड़ा सा लिखोगे, थोड़ा सा ना, ऐसा ना हो, एक एक सेकंड बस, एक बार ऐसा करो, हेडिंग डालो पहले, पहले हेडिंग डाल लो, फिर मैं आऊंगा इस कॉन्सेप्ट के ऊपर। सारे बच्चे एक बार अपनी कॉपियां निकाल लें जी। हेलो भाई साहब सुनो, सबने कॉपी निकालनी है, एक बार सुनना, रजिस्टर लेके चलना है आपको, कम से कम भी तीन सवा तीन सौ पेज का। सर क्या सारा भर जाएगा? नहीं, सारा नहीं भरेगा, ठीक है, बट लेके जरूर चलना है, क्योंकि जितने भी डायग्राम होंगे, जो एग्जाम्पल्स होंगे, वो सब मैं क्लास में लिखवाऊंगा, वो आपको लिखने हैं। सर क्या एक एक लाइन लिखनी है? नहीं, जो मैं बुक दूंगा बेयर एक्ट होगा, उसमें से हम सारा पढ़ेंगे, उसका एनालिसिस, जैसे याद है ना जीएसटी में हम करते थे, इनकम टैक्स में करते थे, पहले बेयर एक्ट पढ़ते थे, फिर उसका एनालिसिस लिखते थे, वही सेम बात यहाँ पे है। तो अगर आप नहीं लाए आज तो कल लेके आना है। दूसरा, जो बच्चे लाए हैं, जो बच्चे भी लाए हैं, पहले चार पांच पेज बिल्कुल ब्लैंक छोड़ दो, उसमें बनाएंगे इंडेक्स। इंडेक्स क्यों बनाएंगे? कौन सा कॉन्सेप्ट कहां पे लिखा है, उसके विद पेज नंबर हम वहां पे लिखेंगे, ताकि रिवीजन के टाइम में आपकी आसानी हो जाए। तो तीन चार पेज छोड़ देना और एक लाइन लिख लो, जैसे आप पहले भी लिखते आए हो एग्जीक्यूटिव में, अगर आपने मुझसे पढ़ा है तो लिखो एक लाइन, उसके बाद स्टार्ट करेंगे। लिखो, माय पेरेंट्स, माय पेरेंट्स, अच्छे अच्छे शब्दों में लिखना, बड़े बड़े शब्दों में लिखना। My parents are waiting for me, my parents are waiting for me to become a company secretary. आपके पेरेंट्स आपकी वेट कर रहे हैं आपके सीएस बनने का। और इस लाइन को चिपका देना उस रूम में जहां पे आप पढ़ते हो, ताकि जब भी आपको डीमोटिवेशन मिले, आपको लगे कि कोई हमारी वेट कर रहा है हमारे सीएस बनने की, ठीक है ना। तो ये बहुत जरूरी है, बस ये पर ध्यान देना। तो अब एक बार स्टार्टिंग करो जी। सबसे पहले लिखो ये तो मैं नहीं लिखवा रहा कितने पेपर हैं, ये मैं नहीं लिखवा रहा, यहां से लिखो बस एक बार, लिखो पॉइंट नंबर वन। सबसे पहले पॉइंट नंबर वन की हेडिंग डाल लो, point number one, group number two, group number two, paper seven लिखना है, सेवन सिक्स लिखना है, सिक्स लिख लो, वो आपकी मर्जी है, बट मैंने पेपर टू लिखा है क्योंकि ग्रुप टू का पेपर टू है ना, तो पेपर टू लिख लो आप, ग्रुप टू पेपर टू, और साथ में फिर three point five, three point five मतलब आईबीसी, ठीक है जी। तो आईबीसी को हम साथ में ही लेके चलेंगे, किस तरह से मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। अब हेडिंग डालो corporate restructuring valuation and insolvency, heading डालो कॉर्पोरेट रीस्ट्रक्चरिंग वैल्यूएशन और इंसॉल्वेंसी। तीन पार्ट्स बनाओ इसके, तीन पार्ट बनाओ। सबसे पहला पार्ट बनाओ corporate restructuring parts and weightage, weightage कितनी है CRVI में, corporate restructuring forty marks, valuation twenty marks और insolvency liquidation and winding up ये चालीस नंबर। और जो ये चालीस नंबर हैं उसको बॉक्स के अंदर बंद करके लिख लो, help in paper three point five that is optional IBC, ये उसमें हेल्प करेगा आपकी जो ये इंसॉल्वेंसी है। सर क्या दोनों सेम है? नहीं, बिल्कुल भी सेम नहीं है, मतलब बेस सेम है, ऑब्वियसली बात है, आप समझ सकते हो, जो सौ नंबर के चालीस नंबर के उस तो फर्क होगा ही होगा, ठीक है ना। तो इसमें हेल्प करेगा। और फिर बड़े बड़े शब्दों में लिखो टोटल वन फोर्टी मार्क्स का आईबीसी है, ताकि आपको जो हमेशा ध्यान दिलाता रहे कि एक सौ चालीस नंबर किसमें घुसे हुए हैं, आईबीसी में। अगर वो गया तो ग्रुप गया, आप समझ सकते हो, क्योंकि अगर वो चला गया तो फिर तो ग्रुप ही गायब हो गया ना। वन फोर्टी मार्क्स का तो वही है तीन सौ में से, तो वो क्लियर होना बहुत जरूरी है, उसको बहुत डेप्थ में करेंगे, मजा आएगा आपको एकदम जी। उसके बाद पार्ट नंबर टू, अमेंडमेंट्स के बारे में थोड़ा सा लिख लो, ये भी जरूरी लाइन है अमेंडमेंट्स की। कई बच्चे कंफ्यूज करते हैं आपको अलग अलग ग्रुप में, अभी आप कई ग्रुप के मेंबर बनोगे, धीरे धीरे आप बनने स्टार्ट हो जाओगे, उसमें कभी आएगा ये अमेंडमेंट आ गई वो आ गई, तो दिमाग बिल्कुल क्लियर हो कि हमारे एग्जाम अगर दिसंबर में है तो तीस इकतीस मई तक की अमेंडमेंट आनी है, जून में है तीस नवंबर तक की आनी है, बस। इसके बाद का कोई भी चेंज हमारे एग्जाम में नहीं आएगा।
अच्छा, एक क्वेश्चन आया, अ, कल्पेश का, sir will mass lay off of employee will be consider as restructuring? Mass मतलब बहुत ज्यादा एम्प्लॉय निकाल दिए, जैसे मान लो गूगल ने बहुत सारे एम्प्लॉय निकाल दिए थे, तो क्या वो रिस्ट्रक्चरिंग है या नहीं है? बिल्कुल वो तो है, ये तो चेंज हो गया ना, बिल्कुल ही पैटर्न ही चेंज हो गया, ऑपरेशन में चेंज आ गया बहुत सारा, तो वो बन जाएगा। देखो मैंने कहा ना है या नहीं, ये आपको क्लिक कब करेगा, उससे बिजनेस में चेंज कितना आ रहा है। अगर बिजनेस हिल रहा है तो ऑब्वियसली बात है भाई साहब ये तो रिस्ट्रक्चरिंग हो रहा है इसके अंदर, ठीक है। ये अमेंडमेंट्स हो गया। अब आ जाओ पेपर का पैटर्न, ये भी लिखना है आपने, पैटर्न ऑफ पेपर लिखो जी। टोटल पहले पार्ट नंबर वन, अच्छा ये ना एक मिनट रुको, ये सबसे ऊपर लिखना क्योंकि ना टोटल आठ क्वेश्चन बीस सब क्वेश्चन पूरे पेपर में बनेंगे, फिर लिखना पार्ट नंबर वन। सर आपकी रिवीजन क्लास से एग्जीक्यूटिव निकल गया, प्रोफेशनल, अब प्रोफेशनल में निकलेगा, टेंशन मत लो तुम, आग लगा देंगे, मजा आएगा आपको बहुत। हर क्लास में आप वेट करोगे अगली क्लास का, ठीक है जी। अब लिखो टोटल एट क्वेश्चन, ट्वेंटी सब क्वेश्चन, और फिर part number one corporate restructuring, question number one A B C, five marks each, mandatory all part. आपको पैटर्न पता होना बहुत जरूरी है पहले से ही, ताकि पेपर जब हाथ में आए तो पता उसमें क्या-क्या दिया होगा। उसके बाद क्वेश्चन टू और टू ए, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, इसमें ऑप्शन मिलेगा आपको, ये ध्यान देना, ये मैंडेटरी में नहीं है जी, ये ऑप्शनल में है। क्या लाइव वाले बच्चों को मेरी बातें पल्ले पड़ रही हैं? हेलो भाई साहब, एक बार फटाफट से मेरे को चैट करके बताओ, क्या मेरी बातें पल्ले पड़ रही हैं आपको? फिर क्वेश्चन नंबर थ्री लिखो जी, फाइव मार्क्स ईच, सारे पार्ट मैंडेटरी हैं। फिर part number two valuation, part number two valuation, ट्वेंटी मार्क्स। इसमें दो ही क्वेश्चन बनेंगे बस, इसमें थोड़ा सा खतरा है। यहां पैसा करो आप ना डांगर का साइन बना दो, हैं डांगर, हाँ डांगर, समझ गए, जिसकी आंखें ऐसी लाल लाल सी होती हैं, ऐसे, ये खतरा ऐसे ही तो होता है ना। क्यों खतरा क्यों है, खतरा क्यों है इसमें? क्योंकि जो आएगा वो करना पड़ेगा, ऑप्शन कुछ नहीं है इसमें। तुम ये नहीं कह सकते सर कोई ऑप्शन दे दो ना, ना दो क्वेश्चन बनने हैं, दोनों ही मैंडेटरी में है। और ये मैं नहीं कह रहा सर, आपका आईसीएसआई कह रहा है, आपको मैंने दिखाया भी अभी, ठीक है ना। तो उसका सैंपल पेपर जो है उसके बेस पर ही पेपर बनेगा, ये बात ध्यान देना। उसके बाद जी paper number three, paper number three आपका है insolvency liquidation and winding up, forty marks, ये फोर्टी मार्क्स का है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, इसके तीन पार्ट। सर मॉड्यूल वन की क्लास डेली होगी या वीक में तीन दिन? तीन तीन दिन क्लास चलेंगी। मॉड्यूल वन के तीन दिन, मॉड्यूल टू के भी तीन दिन क्लास होगी, दोनों ग्रुप एक साथ चलेंगे और आपने दोनों ही देने हैं सबने। मैं तो रिकमेंड ये करूंगा सबने दोनों देने हैं, क्योंकि अब देखो सात पेपर हैं, आप पांच ही मानो, दो इलेक्टिव हैं, तो आप सात एक साथ दे सकते हो। बहुत टाइम है जून में, अगर आप अभी से तैयारी कर लोगे। मैं बिल्कुल भी स्ट्रेस नहीं करूंगा एक ग्रुप के लिए, क्योंकि बहुत में बहुत फायदे होते हैं सर। एक बार में निकल गया, आपको नहीं पता जॉब में बहुत फायदा होता है, रैंक आपका बन सकता है, सेट ऑफ का फायदा होता है, और फिर ट्रेनिंग एकदम स्टार्ट कर देते हो, फिर दिमाग में टेंशन नहीं होती कि मुझे पेपर देने हैं। बट हाँ ये भी है, नौ महीने पसीना निकल जाएगा आपका। अगर उस चीज के लिए तैयार हो तो फिर अगली लाइफ आपके सामने खड़ी है। तो बात सिर्फ नौ महीने के ये है कि नौ महीने का एफर्ट्स है बस, अगर तुम ले सकते हो तो फिर बहुत अच्छी बात है, ठीक है, नहीं तो बाकी आपकी मर्जी है, आपकी लाइफ है, देखो आपको अगर पता है तो। फिर क्वेश्चन नंबर सेवन पे आओ जी, सेवन और सेवन ए, इसमें भी ऑप्शन है, इसमें भी हैशटैग बना लो, ये आपके लिए अच्छी बात है। क्वेश्चन नंबर सेवन, मतलब एक ऑप्शन आईबीसी में दिया, एक क्वेश्चन इन्होंने सीआर में दिया। एक बच्चे का डाउट आया, सर रीस्ट्रक्चरिंग की डेफिनेशन किसी एक्ट में लिखी हुई है क्या? आंसर इज नो। सर आपको मैं ब-, कल नेक्स्ट क्लास में बताऊंगा, मर्जर, अमलगमेशन, एक्विजिशन, ठीक है जी। और आपने क्या सुने हैं? और वर्क एक्विजिशन आपने सुना, मर्जर सुना आपने, अमलगमेशन सुना है, टेक ओवर, ये एक्ट में डिफाइन नहीं है।
ये ना आपको बताऊंगा किसी भी, बट कैपिटल गेन याद है, कैपिटल गेन के अंदर हम करते थे तो वहां पे कुछ बातें लिखी हुई हैं और डी मर्जर की डेफिनेशन डिफाइन है सेक्शन 2 क्लोज नंबर 19 ट्रिपल ए के अंदर वो डिफाइन है। तो कुछ डेफिनेशन ऐसी हैं जो एक्ट में डिफाइन नहीं है, उनके जनरल मीनिंग हमें लेने पड़ते। काफी सारे बच्चे कंफ्यूज होते हैं, मर्जर, अमलगमेशन, डी मर्जर, ये क्या क्या होते हैं, तो इसके डिफरेंस में हम बहुत डिटेल में करेंगे। मैंने कहा ना पहली 4 क्लास मुझे दे दो आप, 4 क्लास के बाद अपनी नॉलेज का लेवल टेस्ट कर लेना, आप खुद फील करोगे आपको सीआर के बारे में सारा पता है। और जबकि चैप्टर हम एक भी नहीं करेंगे, बट इतनी मेरी गारंटी है जिसने पूरा सीआर पढ़ रखा है आप उसका मुकाबला भी कर सकते हो, कम से कम आप ब्लैंक नहीं रहोगे उसके सामने, इतना मेरे को पता है। सिर्फ 4 क्लास मांग रहा हूं आपसे, ठीक है जी। उसके बाद लिखो जी टोटल पेपर 130 मार्क्स, अटेम्प्ट करना है 100 नंबर का, 15 मिनट आपको एक्स्ट्रा मिलेंगे रीडिंग के लिए। 15 मिनट के आगे आप लिख सकते हो थैंक यू आईसीएसआई, ठीक है। आईसीएसआई को धन्यवाद करना है इसमें हमें कि शुक्र है उन्होंने हमें 15 मिनट दिए। बस एक चीज और कर दें, क्या? हाँ, बस हर पेपर के बीच में एक छुट्टी दे दें, कोई बड़ी बात नहीं, वो भी दे सकते हैं, ठीक है। आने वाले टाइम में बिल्कुल हो सकता है क्या आप तो आपके अटेम्प्ट से पहले हो जाए। मुझे कह रहा है हाँ सर, हाँ मैं तो 16 सोमवार के व्रत रखूंगी सर, <laughs> एक बार अगर हो जाए ना रख लेंगे। ओ माय गॉड, चलो जी। अच्छा ये तो मैं आप, आपको वैसे दिखाने के लिए लाया था, तो ये आपको नोट्स के अंदर दिया होगा। अब इसको भी एक बार छोड़ दो अभी। अब थोड़ा सा यहाँ पे आ जाओ। अब इधर देखो हेडिंग क्या डाली है, नहीं नहीं, लेसन नंबर सीआर में कितने चैप्टर हैं, 11। आपको मैंने बोला था ना भी, आपको मैं दिखा देता हूं। इधर देखो ध्यान से, ये आपका मॉड्यूल है जी, ये मॉड्यूल है आपके प्रोफेशनल का। 3 पार्ट आपको दिया हूं मैं। पार्ट नंबर 1 कॉर्पोरेट रिस्ट्रक्चरिंग, आप अगर चेक करोगे, part number 2 valuation, part number 3 insolvency, liquidation, winding up. अब कमाल की बात देखो, ऊपर इन्होंने क्या लिखा है और नीचे तीनों लिखी हैं, मतलब तीनों चीजें हैं, इंसॉल्वेंसी भी है, लिक्विडेशन भी है और वाइंडिंग अप भी है। अब मैं आपको यहां पे दिखाता हूं, ये देखो जी आपका इन्होंने मॉड्यूल में, ये देखो आपका है, ये देखो पार्ट नंबर 1 सीआर, टोटल कितने चैप्टर हैं, 11। वैल्यूएशन में कितने हैं, 2। और अगर मैं आईबीसी की बात करूंगा फिर 14 से लेकर 26 अप्रोक्सीमेट इसके अंदर 12 चैप्टर इसमें भी है। अगर आप चेक करोगे ना 14 से लेकर 26 तक कितने हो गए, 12 ही तो हो गए ना अप्रोक्सीमेट, 13 है। नहीं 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 नहीं, नो नो मेरे बच्चे, ये सिर्फ 40 नंबर की बात कर रहा हूं मैं, मैं नहीं खेलूंगा तुम्हारे साथ। इधर देखो ध्यान से, इलेक्टिव ये रहा, कहां गया आपका, ये रहा, 458 पेज का अलग मॉड्यूल है। हेलो भाई साहब, अंकल, इधर सीआर कितने पेज का है, सीआर चार सात सौ बयासी, करो कैलकुलेट करो फटाफट से। ओ माय गॉड, 782 प्लस में 458, कितने पेज, 1200, अरे फिर घबरा क्यों रहे हो? 1240 में कितने नंबर आ रहे हैं? 200। और वो ईसीजी, ईसीजी, वो जो ईएसजी साढ़े आठ सौ में 100, तो हम अच्छे नहीं हैं? हम तो उससे अच्छे हैं कई गुना यार। मतलब आपको 1240 पेज पढ़ने हैं बस, 200। और जिसमें, अरे रुको तो सही, एक मिनट रुको, मैं आपको दिखाता हूं मजेदार चीज। ओहो एक मिनट रुको, आईबीसी स्टार्ट कहां से हो रहा है? आईबीसी हो रहा है पेज नंबर, एक मिनट रुकना, ये रहा, हाँ 400 से कितने पेज का मॉड्यूल है? 758। तो 758 माइनस 400, तो तीन सौ अट्ठावन तो इसमें और चार सौ अट्ठावन उसमें आ रहे हैं, तो ये हो गया भाई साहब 816 पेज में 140 नंबर। और ईसीजी साढ़े आठ सौ में और इसमें 816 में 140। क्या मुश्किल है? और फिर मैं आपको गारंटी दे रहा हूं सर, 800 पेज पढ़ने के बाद ना आपकी लाइफ चेंज होने वाली है। आपने सुना होगा इंसॉल्वेंसी में काम कितना है। सर इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल्स होते हैं, आपने पढ़ा होगा थोड़ा बहुत एग्जीक्यूटिव के अंदर, आपको नहीं पता भी फीस कितनी होती है। मैंने कहा ना मेरी वाइफ का तो डेली, मेरे को, मैंने उसको बोला जब मैं सीआर की बात हुई वहां से 3-4 महीने पहले, जब एडवांस टैक्स ऑप्शनल हो गया, मैंने कहा देखो भाई पेपर तो लूंगा, क्योंकि प्रोफेशनल वाले बच्चों को उनसे मेरा बहुत खतरनाक वाला कनेक्शन है, आपसे मेरा ज़्यादा कनेक्शन है एग्जीक्यूटिव से भी ज़्यादा। और जिस लेवल की नॉलेज आपको चाहिए, मेरा ड्रीम रहा है स्टार्टिंग से, मेरी, मेरे अंदर एक कमी है, मेरा बैच थोड़ा सा लंबा चलता है, मेरे hours in comparison to other teacher ज्यादा होंगे, बट इतना मैं विश्वास दे रहा हूं जिस दिन बैच खत्म होगा नॉलेज कंपेयर कर लेना। ये प्रॉब्लम एडवांस टैक्स के अंदर भी थी मेरे पास सर। लोग एडवांस टैक्स ना जो पढ़ाते थे दो दो सौ घंटे में एडवांस टैक्स खत्म कर देते थे, 180 घंटे में, मेरा 350 घंटे चलता था। आधे बच्चे मेरी क्लास लेते नहीं थे, किस लिए कि भाई कौन लेगा इसकी क्लास, इतना डिटेल कौन पढ़ेगा। बट जो खत्म करता था वो कहता था भाई साहब नजारे आ गए सर, लाइन बना दी, फ्यूचर के लिए समझ में आ गया। तो मेरा मानना यह है जब पढ़ो तो दिल से पढ़ो, और ये मान के चलो कि ये लाइन है हमारी, इसके बाद सर कुछ नहीं है। कहीं तुम सोच रहे हो CS Professional के बाद सीएस हो सीधा तुम, कोई पढ़ने का मौका नहीं मिलेगा तुम्हें। अगर अभी तुम जल्दबाजी कर लोगे, मैंने क्या बोला, इलेक्टिव वो लेना जो फ्यूचर में वैल्यू है। सर इस मॉड्यूल में 200 पेज है, 300 पेज है, ले लूं भाई, मॉड्यूल के पेज पे जिंदगी सवारोगे क्या? लेके बैठ जाओ, क्लियर कर दो, काम उसका एक नहीं आ रहा, क्या किया तुमने लेके? जहां आगे जाके फ्यूचर में काम करना है, जो लाइन बनने वाली है, तो उसमें पेजेस नहीं, ये चेक करते हैं नॉलेज कितनी मिल रही है।
तो सीआर में मेरे थोड़े से लेक्चर ज्यादा लगेंगे, बट इतना बता रहा हूं, जिस दिन सीआर खत्म होगा आप किसी से कंपेयर कर लेना, आपको बहुत मजा आएगा कि हमने कुछ सीखा है। ये मेरा आपसे वादा है, ठीक है जी। तो इंसॉल्वेंसी 400 और 458 आप देख लो कितने कर लो, मतलब 700 800 कुछ पेज पढ़ने हमें आईबीसी के अंदर। चलो वापिस आओ अब यहाँ पे, तो अब यहाँ पे आ जाओ। हाँ आपको बता रहा था मैं कितने सीआर में चैप्टर है, 11। चैप्टर नंबर 1 है मीनिंग ऑफ कॉर्पोरेट रीस्ट्रक्चरिंग, तो उसका बेस बताने जा रहा हूं उसमें क्या है। तो लिखो लेसन नंबर 1। चैप्टर स्टार्ट नहीं कर रहा, चैप्टर स्टार्ट नहीं कर रहा, ऐसे 11 चैप्टर के लिखवाऊंगा आपको और फिर हम चैप्टर 1 पे आएंगे। हर चैप्टर का बेस बता दूंगा, हर चैप्टर में क्या सीखने को मिलेगा, फिर चैप्टर 1 की स्टार्टिंग करेंगे, ठीक है जी। लिखो लेसन 1 में क्या सीखने को मिलेगा, मीनिंग ऑफ कॉर्पोरेट रीस्ट्रक्चरिंग। उससे पहले लिखो मीनिंग ऑफ रीस्ट्रक्चरिंग, लिखो जी हेडिंग डालना मीनिंग ऑफ रीस्ट्रक्चरिंग। मीनिंग क्या है रीस्ट्रक्चरिंग का, है? नहीं नहीं, बुक दूंगा आपको, एक्ट दूंगा, अपने नोट दूंगा। मॉड्यूल से तो सिर्फ मैं इसलिए दिखा रहा हूं आपके दिल में सेटिस्फेक्शन हो कि हमने जो किया वो मॉड्यूल में सारा है, ठीक है ना। बुक तो मैं आपको दूंगा, अपनी दूंगा। मीनिंग ऑफ रीस्ट्रक्चरिंग, बुक तो आपकी तैयार भी हो चुकी है, एक बुक तो ऑलमोस्ट तैयार है, प्रिंटिंग में जानी है बस। लिखो restructuring. Restructuring is the process, is the process, process किसका? ऑफ मेकिंग सिग्निफिकेंट चेंजेस। आप एक वर्ड पे जोर दे रहे हो, चेंजेस, चेंजेस बोलो ना, चेंजेस या सिग्निफिकेंट चेंजेस, जो आपने डाउट लिया था। आपने क्या कहा था कि सर ऐड करना भी तो वो है सिग्निफिकेंट चेंज, ठीक है ना, चेंज बड़ा भी तो होना चाहिए ना। फेस टू फेस में ऑनलाइन में आ गया, ये तो बड़ा चेंज हो गया, ठीक है। तो मार्केटिंग पैम्फलेट के थ्रू हो रही है, ये नॉर्मल चेंज है भाई, ये रिस्ट्रक्चरिंग नहीं है। सिग्निफिकेंट चेंज होना चाहिए किसमें? स्ट्रक्चर में, ऑपरेशंस में और ओनरशिप में। Thank you, thank you so much. Teachers day की आपको भी बहुत बहुत शुभकामनाएं। सर कितनी डेमो क्लास यूट्यूब पर आएंगी? अभी आज तो पहली ही है, दूसरी भी आएगी, तीसरी भी आएगी, जब तक आप बोलोगे पूरा बैच डाल दूं, ठीक है, 3-4 जब तक चलता है, ठीक है। उसके बाद लिखो जी फिर वाई। अच्छा यहाँ ना सिर्फ वाई मत लिखना, वाई रीस्ट्रक्चरिंग इज नेसेसरी या need of restructuring question mark.
नहीं, उसको भी नहीं बोले यार। एक डायरेक्टर के आने से कंपनी का ना स्ट्रक्चर, अगर हाँ जैसे मान लो एक डायरेक्टर था, उसने पूरा काम संभाल रखा था, अब कंपनी में भी एक डायरेक्टर नहीं होता, मल्टीपल डायरेक्टर होते हैं, अगर आपको बताओ। हाँ वहां तो फिर आ जाएगा बिल्कुल, वहां तो फिर आपने मान लो एक बड़ा है, अब सीईओ लेवल वो पोस्ट खाली हो गई, हाँ उसमें अगर चेंज होगा नहीं वो आ जाएगा बिल्कुल, बिल्कुल आएगा। क्या चीज है? हाँ नीता अंबानी ने, तो उसमें तो बिल्कुल बिल्कुल आएगा, बिल्कुल ठीक है जी। चलो जी आगे लिखो, वाई जरूरी क्यों है, इंप्रूव, इंप्रूवमेंट किसमें लेके आनी है जी, improve the organisation of performance, adapt challenges और सीज द न्यू अपॉर्चुनिटीज। और इसके ब्रैकेट में ना मैंने छोटे छोटे मीनिंग लिखी हैं, कई बार ना बच्चों को समझ नहीं आता स्ट्रक्चर का मतलब क्या होता है, ऑपरेशन मीन्स क्या होता है। तो मैं आपको, मैंने कहा ना मैं जीरो मान के चलूंगा आपको, तो मैं हर चीज डिफाइन करने की कोशिश करूंगा कि आपको समझ में आए कि हर चीज का मतलब क्या है। ये नहीं कि आपने एग्जी पढ़ी है तो आपको पता होगा, मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं मान रहा, ठीक है। तो मैंने ब्रैकेट में ना छोटे छोटे मीनिंग लिखी है, अगर आपको देख, लिखना है तो लिख सकते हो। Structure means changing is the way organisation is organise. भाई जैसे आपकी कंपनी ऑर्गेनाइज हो रही थी उसमें कोई चेंज आ गया तो स्ट्रक्चर में चेंज आ गया। डे टू डे काम में कोई चेंज आ गया, ऑपरेशन में चेंज आ गया, ओनरशिप में कोई चेंज आ गया, कंपनी के ओनर चेंज हो गए, ये ओनरशिप में चेंज आ गया जी, ठीक है। अब नेसेसरी लिख लिया, अब आगे लिखो, can restructuring undertaken in any organisation question mark. क्या रीस्ट्रक्चरिंग किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में हो सकती है, like company, firm, LLP, individual business etcetera? तो आंसर बनेगा यस, रीस्ट्रक्चरिंग कहीं पर भी हो सकती है। लाइव वाले बच्चे लिख रहे हैं जी, एक बार लाइव वाले बच्चे मेरे को बताएं, आपको भी नोटिंग करनी है, ऐसा नहीं सिर्फ सुनने के लिए आप बैठे हो, ठीक है, सुन के उसको लिखना भी है। और ये बहुत जरूरी बातें जो मैं लिखवा रहा हूं, आपको लग रहा होगा सर ये क्यों लिखवा रहे हो, इसी से ही बेस बनेगा पूरे सीआर का। अब कुछ एग्जाम्पल मैंने लि-, नीचे लिखे हैं कि पार्टनरशिप फर्म में कैसे हो सकती है, बिजनेस में कैसे हो सकती है, कुछ किसी के अंदर भी हो सकती है। तो मैंने कुछ एग्जाम्पल लिखे हैं, वो भी आप यहाँ पे लिखोगे कि कैसे कैसे रीस्ट्रक्चरिंग हो सकती है।
छवि कह रही है sir I will join face to face class after G twenty. ओहो छवि कोई बात नहीं, मोस्ट वेलकम। आप बताओ तो आपके आने पे कोई पार्टी वार्टी करवा दें? हैं, आओ बिल्कुल आओ, मोस्ट वेलकम है, आपकी क्लास है। अब इसके इन ये एग्जाम्पल भी जरूर लिखने हैं जी, जो नीचे है ना। अब मैं इसमें लिख रहा हूँ, इसके आंसर लिख रहा हूँ। आप बताओ येस नो लिखूं या टिक मार दूं, मतलब टिक क्रॉस कर दूं या येस नो? टिक, चलो ठीक है। ये भी रिस्ट्रक्चरिंग है, ये भी है, ये भी है, ये भी है, ये भी है। कर लेंगे सर पार्टी भी, हाँ बिल्कुल कर लेंगे जी। आज पार्टी आप आज आ जाओ सब। ये तो बच्चे देखो फेस टू फेस वाले जाएंगे अभी, आओगे ना? पार्टी है, रिफ्रेशमेंट भी है। मैं पहले बता दूं, बच्चा कह रहा अब तो पक्का जाऊंगा भाई, चाहे कुछ करना हो ना करना हो, खाना तो खाना है पक्का। ऊपर कर दूं थोड़ा, ये लो। और नोट्स तरीके से बनाना बढ़िया से, दो तीन कलर के पेन यूज करके चलना जी अपने। और आपको खुद की हैंडराइटिंग समझ में आनी चाहिए अपनी, ठीक है ना। कई बार ऐसा होता है कि हमें खुद ही समझ में नहीं आ रहा हमने लिखा क्या है। यहां तक हो गया, चलो। अब यहाँ पे रिलायंस ने एक्वायर किया हेमलेस को, तो ये हो गया क्रॉस। ये रिस्ट्रक्चरिंग में आएगा नहीं आएगा? मेरे को बताओ, मैंने क्रॉस मार दिया है, आएगा ना? हाँ तो फिर यही बताओ ना, मेरे को बस ये देखना कि आप सोए तो नहीं हुए। उसके बाद रिलायंस से जियो फाइनेंशियल सर्विस निकली, ये भी आएगा, बाकी नहीं आएंगे, ठीक है ना, बाकी नहीं आएंगे। मैं मार्केटिंग कर रहा हूँ, नॉर्मल मार्केटिंग, ये नहीं आएगा। मैंने एम्प्लॉय को निकाला, हायर किया, ठीक है, ये normal day to day operation है नॉर्मल, तो ये भी नहीं आएगा। किसी कंपनी ने डिविडेंड डिक्लेयर किया, ये भी नहीं आएगा। सीएसआर एक्टिविटी में कोई कंपनी इन्वॉल्व है, वो भी नहीं आएगा।
ठीक है, अब इसके बाद एक डेफिनेशन बस हम और करेंगे, मीनिंग ऑफ कॉर्पोरेट रिस्ट्रक्चरिंग। बस आज हम यहीं तक करेंगे। देन फिर मैं आपको नेक्स्ट क्लास में बताऊंगा कि कॉर्पोरेट रिस्ट्रक्चरिंग क्यों करते हैं, क्या बेनिफिट है। जैसे आपने बोला सर मर्जर, वो टाइप्स में आ गया, तो कौन कौन से टाइप्स होते हैं रीस्ट्रक्चरिंग करने के, वो नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। फिर प्रैक्टिकल लाइफ में कितने सारे एग्जाम्पल हैं जो आपको मैं यहाँ पे दिखाऊंगा, आप फील करोगे, आपको पता भी नहीं होगा, वो भी हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट क्लास में। ठीक है, उस बस ये आज हम डिस्कस कर रहे हैं अब एक लास्ट डेफिनेशन कि मीनिंग ऑफ कॉर्पोरेट रीस्ट्रक्चरिंग क्या है। पहले एक बार यहां तक लिख लो, हो गया यहां तक? चलो अब एक बात मेरे को सोच के बताओ जी, अब लाइव वाले बच्चे सिर्फ पांच सात मिनट मेरे, मेरे, मेरा वो साथ दे दें, देन फिर इसको पैक करते हैं। मेरा पूरी क्लास से क्वेश्चन है, अब हमारे सिलेबस में पेपर कौन सा बताना, कॉर्पोरेट रीस्ट्रक्चरिंग। हमने मीनिंग किसका जान लिया, बस उसके आगे वर्ड क्या लगा देना है, कॉर्पोरेट, काम खत्म। तो अब सुना ध्यान से, नोटिंग मत करना अभी, कोई बच्चा नोट डाउन नहीं करेगा। Corporate restructuring is like giving makeover to the company. बहुत सिंपल डेफिनेशन कि corporate restructuring is like makeover to the company. Makeover to the company मतलब कंपनी को नई लुक देना, ये कॉर्पोरेट रिस्ट्रक्चरिंग है। जैसे आप अपने आप को नई लुक देते हो, आप बाल संवारते हो, शेव करवाते हो, क्रीम लगाते हो, फेशियल करते हो, मैनीक्योर पेडिक्योर, तो ये तुम क्या करते हो, अपने आप को नई लुक दे रहे हो ना, तो ये क्या कर रहे हो, रिस्ट्रक्चरिंग। यही सेम कंपनी में है। आप ये भी कह सकते हो कि एक कंपनी का मेकओवर करना, ये भी कह सकते हो कंपनी का रीऑर्गेनाइजेशन करना। अगर मैं कंपनी को रीऑर्गेनाइज कर रहा हूं, रीऑर्गेनाइज किसको, स्ट्रक्चर को, ऑपरेशन को, ओनरशिप को, तो वो भी क्या है, कॉर्पोरेट रिस्ट्रक्चरिंग। तो देखो मैंने यहां पे क्या लिखा है जी, corporate restructuring is like giving makeover to the company और reorganisation of the company's structure, operation और ओनरशिप टू अचीव। हाँ जी, हेलो भाई साहब, कंपनी रीस्ट्रक्चरिंग कर रही है किस लिए? आप क्यों सज संवर रहे हो, आप क्यों अच्छे दिखना चाह रहे हो? अपीयरेंस के लिए ना, कि आपका एक पर्टिकुलर कोई गोल है, गोल है ना आपका, तभी तो आप अपने आप को चेंज कर रहे हो। वही सेम बात यहां कि to achieve specific strategic goals और improve its financial and operational performance. अपनी ऑपरेशनल परफॉर्मेंस और फाइनेंशियल परफॉर्मेंस को इंप्रूव करने के लिए कंपनी क्या करती है, रीस्ट्रक्चरिंग करती है। और एक बात बता दूं, रीस्ट्रक्चरिंग जो नहीं करेगा वो चाहे कंपनी हो, चाहे इंडिविजुअल हो, चाहे फर्म हो, सस्टेन नहीं कर पाएगा।
बहुत जरूरी है टाइम टू टाइम चेंज होना। आप एक बात बताओ सर, सोच के बोलते ना, कोविड से पहले आपके फादर ने कभी ऑनलाइन पेमेंट नहीं की होगी, आज हर फोन के अंदर पेटीएम है। तो ये क्या है, हमने आपको चेंज नहीं किया, ये भी रिस्ट्रक्चरिंग है। पहले कैश में काम था, आज ऑनलाइन हमने काम कर रहे हैं, तो हम जो ट्रेंड चल रहा है उसको अडेप्ट कर रहे हैं ना। तो जब वो अडेप्ट कर रहे हैं किस लिए, हम उनके साथ में चल सकें, तो ये भी क्या होती है, रिस्ट्रक्चरिंग है। तो अगर वो कंपनी कर रही है तो वो कॉर्पोरेट रिस्ट्रक्चरिंग है, अगर कोई वो और कर रहा है तो फिर वो नॉर्मल रिस्ट्रक्चरिंग है जी। तो लिखो यहां पे, corporate restructuring is like giving makeover to the company. Simple definition याद कर लो, मेकओवर टू द कंपनी, बस कंपनी को नई लुक देना, ये कंपनी की रिस्ट्रक्चरिंग है। बस आपने यहीं तक लिखना है जी, ये नीचे वाला पॉइंट लिखना है, लिख सकते हो, नहीं तो छोड़ सकते हो। मैंने उसको और डिफाइन किया है कि मेकओवर से आपकी अपीयरेंस बढ़ती है, इन्हांस होती है, इंटरनल और एक्सटर्नल। ठीक है, अब नीचे मैंने एग्जाम्पल दिए हैं, टाटा ग्रुप का मैंने एग्जाम्पल दिया है, ठीक है, दो तीन एग्जाम्पल उसको हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस कर लेंगे। बस आपका एक होमवर्क है आज। क्या होमवर्क है? आपने दो डेफिनेशन दिमाग में बिठा के आनी है, पहली रिस्ट्रक्चरिंग और दूसरी कॉर्पोरेट रिस्ट्रक्चरिंग। आज हमने बस दो ही चीजें की हैं, बट आपको आई थिंक बेस क्लियर हो गया होगा। ठीक है, मैं चाहता तो चैप्टर वन पे भी आ रहा था सीधा, बट आई थिंक आपका बेस ही क्लियर नहीं है कि जो हम पढ़ रहे हैं वो क्या है। अब मेरे को लग रहा है कि बेस थोड़ा सा बन चुका है, धीरे धीरे और इंप्रूव करेंगे, फिर जब तीन चार क्लास खत्म हो जाएंगे आप फील करोगे आपको सीआर के बारे में आइडिया काफी अच्छा खासा है। ठीक है जी, चलो लाइव वाले बच्चों को यहाँ तक कोई दिक्कत तो नहीं है? सर हम भी आ सकते हैं पार्टी में? जतिन बिल्कुल आ सकते हो यार, मैं तो कह रहा हूँ, मैं तो बस तुम्हारे घर मैंने वो नहीं भेजा नोटिस थोड़ा सा। बिल्कुल यार जतिन क्यों नहीं आ सकते बताओ, आप मिलने के लिए आओ, बहुत अच्छा लगेगा हमें। चलो भाई ठीक है जी, तो फिर बाकी अब हम कब मुलाकात करेंगे? परसों सात तारीख को सेम टाइम पर, वही सुबह साढ़े ग्यारह बजे मेरी क्लास की टाइमिंग होगी, मैं बता दूं साढ़े ग्यारह से लेके दो बजे तक हमारी क्लास चलेगी, क्योंकि उसमें मैं साथ में आपका इलेक्टिव पेपर भी लेके चलूंगा। पहले मेरी ध्यान रखना जी, चलो मैं आपको नेक्स्ट क्लास में बता दूंगा टाइमिंग सारा कुछ। अभी बस इतना ध्यान दो, आज का होमवर्क क्या है, दो डेफिनेशन आपने पढ़ के आनी है और कुछ नहीं पढ़ के आना बस। ठीक है जी, बाकी बस आपने और कुछ नहीं करना। ये नोट्स आपके मैं TELEGRAM पे डाल दूंगा, आप इसमें से भी देख सकते हो, बट क्लास में नोटिंग सबने करनी है, बस ये पर ध्यान दो। ठीक है, चलो एक बार सारे बच्चे फटाफट से खड़े हो जाओ जय हिंद बोलने के लिए। ठीक है, हम क्लास के एंड में जय हिंद बोलते हैं, ये बात ध्यान देना। और क्लास के स्टार्टिंग में हम प्रार्थना भी करते हैं, जो आज हमने नहीं की, मिस हो गई, इतनी शक्ति हमें देना दाता, हम तीन चार लाइनें बोलते हैं, फिर हम क्लास स्टार्ट करते हैं जो अगली क्लास से करेंगे हम।
ठीक है, चलो तो फिर बाकी मुलाकात करेंगे परसों वाली क्लास में, सेम टाइम सेम जगह। ओके जी, bye bye, tata, thank you so much, जय हिंद, thank you so much. Live वाले बच्चों को बाय बाय एंड खुश रहो, मुस्कुराते रहो, और टीचर्स डे की बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको, and thank you so much once again इतना प्यार देने के लिए, इतनी रिस्पेक्ट देने के लिए। जय हिंद, बाय बाय। कोई अगर डाउट है तो प्लीज आप मुझसे पूछ सकते हो, नहीं तो आओ फिर वहां पे चलना है, ठीक है, मतलब देख लेना थोड़ा सा क्या चल रहा है। बाकी अगर कोई जरूरी काम है तो वो आपके ऊपर है, वैसे मैं कह रहा हूं।